लाशों को सीडिया बना कर ऊपर चलना गया बिना किसी को जाने समझे उनका दिल जीतना डिफिकल्ट है बट नौट इंपॉसिबल मैं कभी किसी से मिलने से पहले राय कायम नहीं करता क्भूसर अचाने इंडबन प्रक्ता है अरगोश येर बन के पहाड़ इसे लिए वोलन्स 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 प्रशांद डोंट लाइक इट बट वोलन्स लाइक प्रशांद नील आक्शन फर्मों में प्रशांद नील का कोई हिसाब नहीं है दोस्ते जहां की जी अपो उर्गम हो या पर सालार हो सालार वैसे तो 2020 की बड़ी फर्मों में शामिल हो गई है लेकिन बड़ी फर्मों वाली बात नहीं है इसने बॉक्स ओफस पर गरदा उड़ा दिया था सालार को ओडियंस का जबरदस रिस्पॉंस मिला और इसी के साथ इस पर नोटों की परसाथ हो गई यहां तक की इस पर्म ने शारुखान की डंकी को भी बॉक्स ओफस नंबर में मात दे दी लेकिन दिलों में नंबर नहीं बना पाए जी है सालार अपने कैस रजिस्टर में हर दिन करूरो एड़ कर रही है अगर इसके कमाई की बात करें तो 90.7 करूर रूपी से ओपनिंग करने वाले इस फर्म ने पहले हफते में 308 करूर का कलेक्शन किया था वहीं दूसरे हफते में भी सालार की कमाई काबल तारीफ है अब इसने रिलीज के आठ वे दिन 9.62 करूर, नौ वे दिन 12.55 करूर, दस वे दिन 15.1 करूर, यार वे दिन 16.6 करूर और बार वे दिन 6.45 करूर की से कलेक्शन किया वहीं 13 वे दिपम ने 5.25 करूर की से कमाई कर डाली है तो अब इसका दोस्तों टोटल हो गया है 373.57 करूर पीस, पर्म के दुनिया भर में 650 करूर हो गया है और 700 करूर की करीबी पर्म पहुच गई है इस पम का निर्देशन प्रशाद नील ने किया है इलाज मुस्तों आपको ये पम कैसी लगी हमें कॉमेंट्स में दरूर बताए साथी वीडियो अच्छी लगी हो तब वीडियो को लाइक और शेयर करें हालो नमस्कार आप सभी का स्वागत है बॉलिग्राइट स्टूरियो जो में और मैं हूँ आपके साथ हनुषका दियागी वो आ रहा है वो आगिया है वो आने वाला है ये इसकी महर है और इस महर का मतलब जानते हो मैंने जब सिनिमा में इस फिल्म को देखा मेरे कान से खून आने लग गया था सारे डायलोग्स को सुन-सुन कर ऐसा लग रहा है जिसे फिल्म में लूप पर चला दिया हो कि भगवार ऐसी फिल्मों से मुझे बचाए लेकिन फिर भी सलार कमाई कर रही है शायद यही टालेंच है प्रशान दिल का इसे कहते हैं एक अच्छा डिरेक्टर जो कूडे को बेच कर भी करोडो कमा ली डंगी से फार बेटर फिल्म है सलार फिर भी कमाई में इससे आगे है अब तो लग रहा है सलार पर जो फरजी कमाई के लालचन लग रहे हैं दोस्तों ना वो सब सही है वह लड़ाई जगड़े ही देखने होते तो इससे अच्छा तो अपने पडॉस के आंटे को देख ले है मतलब कैसे चलो थोड़ा इसके हिसाब लगाते हैं आप लोग भी साथ में जोड़ो तो आद पर दोड़ी जाद अच्छी होंगी होगी सलार ने फर्स्ट वीक में 308 करोड के माई दूसरे वीक में फ्राइडे कू 9.62 करोर कमाई फिर साटरेडे 12.55 करोर कमाई फिर संडे को 20.32% का उच्छाल भी आया और 15.1 करोड कमा गई तो नतीचा हुआ कि सलार ने फर्स्ट पर 90 करोड से जाद का कलेक्शन कर अपने नाम साल 2023 की सबसे बड़ी ओपनर का रिकॉर्ड बना लिया है 11 दिनों में इडिया में 360.77 करोड और वल्डवाइड 6.25 करोड कमा पाई भगवान जाने लोग इस पर पैसाखर्स क्यू कर रहे हैं ओ अच्छा, now I got it जाहे कुछ भी हो तबको अपनी लाइफ में एक देवा तो चाहिए ही जो टॉक्सिक बॉस रिष्टदारों बॉइफ्रिन से निपन सके बए गर्दन बेशक नकटे जुमान भी काट देगा तो काम चल जाएगा तो जाओ सलार में देवा को देखने और खुद से रुलेट करो कि ऐसा दोस्त तुमें भी चौहिए क्योंकि यह फिल्म दोस्तों की कहानी है जो जिगर यार हुते हैं लेकिन कहानी में एंड में कुछ इसा होता है कि वह एक दूसरे की दुश्मन मन जाते हैं जो सलार पार्ट बन में तिखाया नहीं बस अजियूम कर लो, कहकर छोड़ दिया गया है दोस्तों खेयर अब आपको आज ये वीडियो कैसे लगी है हमें कॉमें सेक्षिन में जरूर बताएगा साथी मूवी कैसी लगी है ये भी बताएगा हमारी आज की राइटर है मनीशा जैन आलो नमस्कार आप सभी का स्वागत है बॉलिकराद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुशका त्यागी रिपेल स्टार प्रभास और डिरेक्टर प्रशान नहीं की फिल्म सलार को लेकर क्या होगा क्या होगा करके दोस्तों बहुत टेंशन हो रही थी पर जिस तरह से प्रिशान ने बादा किया था कि वो प्रभास का जबरदस कमबाग करवाएंगे तो उन्होंने वो कर भी दिखाया है ओपनिंग डेपर 90 करोड की कमाय करके वोल्डवाइट 176 करोड का बिजनस करके प्रभास में दिखा दिया कि स्टार्स हाव आलवेज बिन स्टार्स वैसे 22 दिसंबर को रिलीज हुए इस पान इडिया फिल्म ने 9 दिन 12 करोड का बिजनस कर दिया है तो महीं वल्डवाइट में फिल्म ने 600 करोड का बिजनस कर चुकी है जो सलार की सबसे बड़ी कॉमपटीशन है पर सलार ने दिखा दिया कि कॉमपटीशन चाहे जितना भी हो फिल्म में दम होगा तो कलेक्शन करने से उसे कोई नहीं रोक सकता वैसे सलार ने एक और रिकॉर्ड बनाया है नौ दिनों में ही 105 करोड का बिजनस किया है वो भी हिंदी बेल्ट में और सलार प्रभास की पांचवे फिल्म बन गई है जिसने हिंदी बेल्ट में 100 करोड क्लब में एंट्री माली है सलार से पहले प्रभास की बाहुबली टू 511 करोड आधिपुरुष 148 करोड साहो 145.70 करोड बाहुबली 118.50 करोड ने हिंदी भाशा में 100 करोड की नेट कमाय की दी इसके साथ ही प्रभास साउथ के पहले ऐसे आक्टर बन गए है जिनकी एक से जादा फिल्मों ने 100 करोड का नेट बिजनस किया है तो प्रभास 100 करोड क्लब में किंग बन गए है दोस्तों वेसे अब तक फिल्म 10 वे दिन पर 18-20 करोड का बिजनस कर चुकी है ऐसा कहा गया है अगर डंगी के 10 वे दिन के कलेक्शन की बात करे तो फिल्म ने 8-9 करोड तक का बिजनस किया है चलो दोस्तों मतलब 400 करोड के बजट के साथ बनी इस फिल्म ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये है तो हम यही कह सकते हैं कि प्रभास का हिस्टोरिकल कमबाग हो चुका है बस अब आगे चल कर देखते हैं कि सलार और क्या क्या करती है हालो नमस्कार आप सभी का स्वागेत है बॉलिक राथ स्टूरियोज में और मैं हूँ अनुश्का त्यागी प्रभास स्टारर सलार के रांसमिन के बार से ही फांस इस फिल्म की रूलीज का बेस अब जिसे इंतिजार कर रही थे और जब यह फिल्म थियेटर में पहुंची तो इसने वाकई धमागा कर दिया दोस्तों यहां तकि प्रभास स्टारर फिल्म ने शारुक खान की डंकी को भी पीछे छोड़ दिया है क्यों हिला डाला ना इस फिल्म अपने ऊपनिंग डे से ही ताबड़ तोड कलेक्शन कर रही है इस बीच इस फिल्म ने कई रिकॉर्ट भी इपने नाम की है चलिए यहां जो आनते हैं सलार ने रिलीज के आट वे दिन कितने करोड का कलेक्शन किया है साकनल की अलरी टेन रिपोर्ट के मुताविक सलार ने रिलीज के आट वे दिन यानि की सेकेंड फ्राइडे को दस करोड का कलेक्शन किया है इसे के साथ सलार का आट दिनों का कुल कारोबाय अब 318 करोड रुपे हो गया है दोस्तों वही दुनिया भर में इस फिल्म ने साथ दिनों में 542 करोड रुपे का कलेक्शन किया है सलार ने रिलीज के एक हफ्ते में ही 300 करोड रुपे से जादा का बॉक्स आफस कलेक्शन कर लिया था साल 2023 के आखरी वीकेंड पर भी दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स आफस कलेक्शन कम नहीं रहा हाला कि छुट्टियों के मौसम में भी सलार ने 10 करोड रुपे की कमाय की है अब सलार के विरड़ व्यक्षन की वायट करे तो ये फिल्म 550 करोड रुपे का अख़र भी पार कर चुकी है बारत में इस फिल्म का ग्रौस कलेक्शन 370 करोड रुपे के आसपास है वही विदेशों में इस फिल्म ने 105 करोड रुपे से जादہ का कारूबार किया है सलार को केजिय फेम प्रशान दीन निर्देशित किया है वहीं पृत्विराज सू, कुमारन, शृती हसन और जगपती बाबु सहीत कई कलाकारों ने दमदार रोल निभाया है ये फिल्म दो दोस्तों की कहानी पर बेंज़ है जो किसी घटना की वज़ा से एक दूसरे के दुश्मिन बन जाते हैं क्या दोस्तों आपने भी ये फिल्म देख रहे हैं कॉमन सेक्शन में ज़रूर बताएगा हमारी आज की राइचर हमानी श्रूर हलो नमस्कार आप सभी कस्वागे थे बॉलिगराद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी सावत के बाहु बली प्रभास के फिल्म सलार पार्ट वां सीस फायर ने रिलीज के बाद से सिनमा घरों में दूम मचारक की थी प्रशान नील की डिरेक्शन में बनी इस फिल्म में ओपनिंग डे के दिन ही ऐसी दाहार लगाई जिसकी गूल जब तक सिनमा घरों में सुनाई दे रही है तेलगूत, कंणर, तमिल, मल्यालम और हिंदी में रिलीज हुई इस फिल्म ने छे दिनों में पांसो करोड किया आकराप पार कर लिया है हाला कि जहां बुद्वार तक फिल्म के कमाई दुआधार हो रही थी, वहीं अचानक गुरुवार को कलेक्शन नीचे गिर चुका है ऐसा लग रहा है कि न्यू यर के सेलिब्रेशन और विकेशन की मार इन फिल्मों पर पढ़ने शिरू हो गई है इस फिल्म ने वैसे इस साथ दिनों में देश भर में तीन सो करोड का कलेक्शन पार कर लिया है बता दू कि सलार सी स्वाया पार्ट वन शालू के फिल्म दंकी के अगले दिन यानि कि 22 दिसंबर को रिलीज हुई थी फिल्म ने एडवांस बुकी में तो बासी मारी है, साथी टिकेट खिड़की पर भी छप पर फारगर कमाई की है पर प्रभास की इस फिल्म की कमाई ने साथ की कई बंपर फिल्मों को जम कटक कर दी है 90.7 करोड की ओपनिंग के साथ ही इस फिल्म ने प्रभास की पिछली धाकर फिल्म बाहुबली 2 को भी पच्छार दिया है साकनिल की रिपोर्ट के मुताबिक सलार ने गुरुवार को 13.50 करोड की कमाई की है और वही फिल्म ने साथ दिरो में कुल मिलाकर 308.90 करोड के कालेक्शन के है इस फिल्म के वर्ल्ट बाट केलेक्शन की बात करें तो इसने दुनिया भर में करीब 503 करोड के आसपास कमाई कर ली है फिल्म सलार में प्रभास काफी दमदार रोल में दिखे हैं दोस्तों और उनके आक्शन सीन्स की जमकर तारीव भी हो रही है इसके लावा इस फिल्म में शुर्ती हसन, पीश्वरी राव, श्रिया रेड़ी, टीनुवानंद और जग्पती बाबु जैसे कलाकार भी है यह फिल्म अपने मेगा आक्शन और दो दोस्तों की दुश्मन बनने की कहानी को लेकर खूब सुर्ख्या बचे हो रही है क्या आपने फिल्म देख ली है, कॉमन सेक्शन में जरूर बताएगा हमारी आज की राइटर है मनीशा जैन हलो नमस्कार आप सबीके स्वागत है, बॉलिक्राइट स्टूरियोज में और मैं हूँ अनुश्काति आगी प्रभास टार सलार पार्ट वान सीस्वायर 22 दिसम्बर को रिलीज होने के बाद सही बॉक्स ओपिस पर रिकॉर्ड हो रही है इस फिल्म को रिलीज के पहले दिन से ही दर्शुम का जबर्दस रिस्पॉंस मिला है और इसी के साथ सलार ने बॉक्स ओपस पर छप पर फार कमाएगी है दूसरी यहां तक की वोकिंग डेज में भी ये फिल्म अच्छा परफॉर्म कर रही है चलिए गया जानते हैं सलार ने रिलीज के छटे दिन कितने करोड का कलेक्शन क्या है मैं बता दे कि सलार प्रभास की कमबाग फिल्म साबित हुई है इससे पहले आक्टर की कई फिल्म में बाग टुबाग फ्लॉप रही थी लेकिन सलार ने धुआधार ओपनिंग की और फिल्म का ताबर तोड कमाई का सिलसिला जा रही है दूसरो Crime Thriller इस फिल्म ने दर्शुम का दिल जीत लिया है और इसी के साथ सलार वीक इन पढ़ी नहीं बलकि वीक डेज में भी अच्छा कारोबार कर रही है तुमकी कमाई की बात करें तो सलार ने रिलीस के पहले दिन 90.7 करोड, दूसरे दिन 56.35 करोड, दीसरे दिन 62.05 करोड, चौते दिन 46.3 करोड और पांचवे दिन 24.9 करोड का कलेक्शन किया है वहीं अब इस फिर्म की रिलीस के च्छटे दिन यानी बुद्वार की कमाई के शिर्वाती आकने भी आ गए है साकनल की अली ट्रेंट रिपोर्ट के मताबग सलाम रिलीस के च्छटे दिन ने बुद्वार को 17 करोड का कलेक्शन किया है और ये फिल्म वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर खूब दमाल मचा रही है कभी-कभी लगता है का अब उने हीच भगवाल है ग्लोबली फिल्म की कमाई की बात करें तो साकनल की रिपोर्ट के मताबिक सलार ने रिलीज के 5 दिनों में दुनिया भर में 428.90 करोड का कलेक्शन किया था महीं 26 दिन फिल्म में 500 करोड का आकरा भी चूलिया है सलार का डिरेक्शन के जिप फेम प्रशान दील ने किया है फिल्म में दोस्तों प्रभास के लावा प्रिट्वी राज सूकुमारन, शृति हसन, टीनुवानन्द, श्रीया रधी, ईश्वरी राव और जक्तरी बाभू ने एहम रोल प्ले किया है यह फिल्म कात्लिक शहर खांसार पर आधारिस है और दो दूस्तों पर केजरिस है जो घटनाओ के दुर्भाग्यपूर्ण मोर के कारण कटर प्रतीजवन भी बन जाती है आपको इफ़म कैसे लगी आप कॉमन सेक्शन में बताएगा हमारी आज के राइटर है वानिशा जयन अदीपुरुष और प्रिथवी राज़्टू कुमारन की हाली में रिलीज हुई फिल्म सालार पार्ट वन सीस वायर सिनेमा घरों में रिलीज के पहले दिन से डंकी को तोड रही है इस फिल्म का क्रेज दर्शेगों के सिर चड़ कर बोल रहा है और इसी के साथ ये फिल्म जम कर नोट चाप रही है पैसा ही पैसा हो गया चलिए यहां जानते हैं आदी पुरुष स्टार फिल्म ने रिलीज के चौथे दिन कितने करोड का कलेक्शन किया है सेकनिल्क की एक वेबसाइट है उसके अरली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक सालार ने रिलीज के चौथे दिनी यानी मंडे को 42.50 करोड का कलेक्शन किया है इसी के साथ सालार ने रिलीज के 4 दिनों में 251.60 करोड की कमाई कर ली है सिर्फ अपने देश में सालार देश ही नहीं पूरी दुनिया में घूम चुकी है और दाबड तोड कलेक्शन कर रही है क्यों हेला डाला ना इस फिल्म ने ग्लोबल बॉक्स आफिस पर महज 3 दिनों में 400 करोड रुपे का आंकड़ा पार कर लिया है और अभी भी मजबूत बनी हुई है एक अदम सालार की तरह मेकर्ज ने सोशल मीडिया पर अनाउंसमेंट की है कि फिल्म ने रिलीस के 3 दिनों में 402 करोड रुपे की कमाई कर ली है वही दिसंबर को क्रिसमस पर पबलिक हॉलिडे होने की वज़ा से फिल्म के कलेक्शन में 4 दिन और ज्यादा इजाफा होने की उमीद है और कहा जा रहा है कि ये फिल्म क्रिसमस पर 4500 करोड का अंकड़ा पार कर जाएगी लेकिन मेरे को लग रहा है 500 कर जाएगी अच्छा ठीक है फिल्म के दूसरे भाग का नाम भी रिवील हो गया है के नाम से रिलीज होगी को ये भी बता देने चाहता हूं कि होंबेल फिल्म से ये मूवी 400 करोड रुपे के बजट में बनाई गई है आपको क्या लगता है फिल्म किस-किस फिल्म का रिकॉर्ड तोडने का कामियाबी हासिल कर पाएगी कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहिए हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज हालो नमस्कार आप सबीका स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुश का त्यागी फिल्म साहो से बॉलिवुड में डेब्यू करने वाले प्रभास लंबे समय से एक हिट फिल्म के लिए तरस रहे थे उनकी पिछली फिल्म में साहो के अलावा रादिशाम और आदिपुरुष भी अपना जादू चलाबाने में और सफल रही थी दोस्तों आप प्रभास अपनी लेटेस फिल्म सलार के साथ हाजिर है ऐसा लग रहा है कि उन्हें जिस सफलता का लंबे समय से इंतजार था वो यह फिल्म पूरा करने जा रही है जी हाँ सलार सीस्वायर पार्च वन रिलीज होते ही तहल का मचा डाला है और यह फिल्म इस साल के सारे रिकॉर्ट को तोड़ते हुए 90.7 करोड रुपे की ओपनिंग के वल भारत में कर डाली है बही प्रभास की इस फिल्म की कमाई ने बॉक्स आफिस पर पठान और जवान जैसे फिल्मों को फ्रॉंट डाला है आई जानते हैं दोस्तों रविवार को फिल्म ने कितनी कमाई की है बेप्रभास और शुरती हसन की इस फिल्म ने बॉक्स आफिस पर तूफान ला दिया है साल दोसर तेहिस ने जौते जौते भारती सिनमा इंडास्टिक के नाम एक ऐसे फिल्म कर दी है जो कमाई के मामले में रोज ना दिहास रसने जा रही है हाला कि ओपनिंग की बात करें तो प्रभास की सलार अभी तक उनकी पिछले फिल्म बाहुबली के रिकॉर्ड नहीं दोड़ पाई है इस तरह से तीन दिनों में फिल्म ने केवल इन्यान बॉक्स आफस पर 208.05 करोड का कलेक्शन कर लिया वहीं तीन दिनों में आकड़ा करीब 315 करोड के पार हो चुका है केवल दो दिनों में इस फिल्म ने विदेश में करीब 70 करोड रुपे की कमाई कर डाली बेप्रभास के अब तक की शांदार फिल्म में बाहु बली 2 ने हिंदी में 510.99 करोड साहु ने 145.67 करोड बाहु बली ने 118.5 करोड और राधिशाम ने 19.36 करोड की कमाई की थी दोस्तों अब आपको क्या लगता है सलार कितने रिकॉर्ड्स थोड़ेगी कॉमें सेक्शन में जरूर बताएगा मरी आज की राइटर है मनीशा जैन वैसे प्रभास की अपकमिंग फिल्म जिसे प्रशान सिनेमाटिक इन्यूवर्स ने बनाया है उसकी रिलीस का काउंट डाउन शुरू हो चुका है और सालार अब सच में फिल्म बाहु बली को भी टक्कर देने बाली है या टक्कर दे चुकी है अब किस तरह तो टक्कर दे चुकी है ये तो परदे पर फिल्म देने के बाद ही हमें मालूम चलपाएगा पर स्टक्कर की पीछे का वीजन है फिल्म का expensive और बढ़िया सेट है सालार का सेट इंडिया सिनेमा का largest सेट कहलाया जाता है जो कि रामोजी फिम सिदी में एक और रामोजी फिम सिदी डवलब करके बनाया गया है इसने को KG of chapter 2 को भी पीछे जोड़ दिया है तुसरी बात यह है कि सर्फ 5% CGI का इस्तिमाल किया गया है और 95% practical set design देखने को मिलेंगे मतलब real locations for shooting जहां VFX का इस्तिवाल नहीं हुआ है अगर बाहु बली को सालार से इस बात को लेकर हम compare करते हैं तो definitely बाहु बली में कई सारे VFX का इस्तिमाल किया गया था और larger than live sets बनाने के बावजूद थी पर सालार में ऐसा कुछ नहीं है वैसे सालार का सर्फ बनाने के पीछे आर्ट डारेक्टर शिवार कुमार का आहा थे तो वही सिनमाटोग्राफर है भुण गौड़ा जो केजियम सीरीज के साथ भी जुट चुके थे उन्होंने इस बात को clear कर दिया था कि सालार केजियम बावु बली को पहले ही पीछे छोड़ चुकी है पैसे आपकी नजर में कौन मारेगा 2020 के क्रिस्मस परबादी अब दो-दो-साथा क्लॉस जो आने बाले हैं तो किस साथा क्लॉस को साथा पसंद किया जाना है ये तो तब मालूम जल पाएगा जब उनकी पल्में रुलीस होगी अब यहां प्रभास के साथ साथ शरुखान की डंकी की बात हो रही है वैसे डंकी हो या पर सालार दोनों ही पल्मों के लिए बहुत बढ़ा चालेंज होने बाला है ओपनिंग दे पर जैसे कि प्रभास की आदी पुरुष भी ओपनिंग डे पर रिकॉर्ट बना चुकी है तो वो भी उनके लिए बहुत बढ़ा चालेंज होगा उपर से बात ही है कि प्रभास की पर साउथ मार्केट में तो बढ़िया नंबर्स कमाएगी जिसका फाइदा डंकी को तो नहीं हो सकता पर एक ऐसा ओब्सेविशन निकल कर आया है कि डारेक्टर प्रशान में जिन्होंने सालार बनाई है और के केजिया पन को पंजाब से ब सब्सक्राइब नहीं होगी तो उसका फाइदा यहां पर प्रभास को हो जाएगा यादि कि सालार को होगा पर तरभी ओपनिंग डेपर या पर ओपनिंग विकेंड पर इन दोनों फर्मों को थोड़ा से स्ट्रॉगल करना पड़ेगा ड़सी की क्या होता है तो लहाल आपक हलो दोस्तों आप सबी का स्वागत है बॉलिगराद स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी अब बैस सलार को आने में कुछी दिन बचे हैं और हाल ही में सलार में एहम रोल प्ले करने वाले प्रित्वीराथ सुगमार ने अपने किरदार वर्दम का किरदार काफी इंटेंस होने वाला है तो क्या वर्दमान इंतेंस है दो सराथि उन्हें ने कहा कि काछी जिव त्योंकि शूटिंन उन्होंने कहा कि उनका एक फिल्म का हिस्सा बनना काफी सही फैसला था क्योंकि प्रिशान्त है कि ऐसे डिरेक्टर है जो पूरा का पूरा शॉट ही बदल सकते हैं और अगर उन्हें ऐसा लगा कि आपका इन्पुट सही है और वो दोस्तों आपको हमेशा ही इंक्ल्यूटर फील कराते हैं और ये बात उनके लिए काफी एहम थी उनके साथ दोस्तों जब प्रिश्वी से पूछा गया कि फिल्म में वर्दा और देवा काफी अच्छे दोस्त नहीं है लेकिन क्या आप ऑफसेट उनका और प्रभास का इक्वेशन ऐसा ही है तब दोस्तों उनने कहा कि ये इंपॉसिबल है कि आप प्रभास को जानो और उनके दोस्त ना बनो आगे उनने कहा कि उनके काफी कम दोस्त है और प्रभास उनमें से एक है जिनके साथ वो कॉंस्टेंटल इन टच रहते हैं और उनके मेसिजज इस पर बात भी होती है उनका मानना है कि प्रभास के पास दूसरों के खुशी में खुश होने का एक गिफ्ट है वो जब भी सेट पर होते हैं अपने आस पास सभी को कमपटिबल फील कराने के कोशिश करते हैं सब के साथ खाना खाते हैं और उनके साथ काम करने के बाद उनके समझ में आ गया कि ल पूरे स्लार को लेकर जो अभी तक सामने आया है तो उन्होंने कहा कि हमने पूरी स्लार नहीं देगी है। और अभी तक जो सामने आया है उससे काफी ज़ादा सलार आफ़र करने वाली है। और इंस को सिर्फ आक्षन ही नहीं बलकि एक अच्छा ड्रामा भी देखने को मिलने वाला है। और उनके लिए पौफेक्ट और एक ग्रेट सिंदमार्टिक एक्सपीरियंस होने वाला है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि सलार का पार्ट टू भी इसी लेवल का है। अब पृत्विरात्सू कुमारन की बातों से तो यहीं लग रहा है कि वो अपने इस फिल्म को लेकर काफी कॉन्पिडेंट है। अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि उनकी अप्रभास की जोड़ी क्या कमाल दिखा दी है। आपका स्केबर के गयना है कॉमन सेक्षिन में जरूर बताएगा। हमारी आज की रैटर है मनीश विधानिवी। एक गैंग में बरबंदा हर्लुआ नहीं है विडू समझा। क्या है सालार फिल्म के फ्लॉप होने के चांसेज। वई सालार का ये पहला पार्ट जिसे सीस फायर नाम दिया गया है उसमें किसी जंग की शुरुवात होकर रुखने की खबर है। और जिस तरह से जब टीजर में सालार को इंट्रोड्यूस किया गया और जुरासिक पार्का मेंशन किया गया तब वो एफ्रीकी गैंग्स्टर डर जाते हैं। उससे ये साफ वता चलता है कि सालार का डर ग्यारा मुलकों तक पैला हुआ है। है कि हम इतने सारे अनुमान लगा रहे हूँ लेकिन सालार में रौकी भाई की एंट्री ही ना हो। या फिर सालार की जीएफ उनिवर्स का हिस्सा ही ना हो। लेकिन हाली में दिपावनी पर रिलीज हुई टाइगर थी में जिस तरह से SRK के पठान के किरदार के साथ साथ रितिक रोशन के मेजर कबीर के किरदार की एंट्री हुई उसे देखकर तो ऐसा लगता है कि SPY UNIVERS पूरी तरह से एक युनिवर्स से कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहा है और अपनी फिल्मों को इंटरकनेक्ट करके अपने किरदारों के बीच कनेक्शन एस्टाब्लिश कर रहा है जिससे आगे चलकर SPY UNIVERS के पास मूवी आइडियास की कमी ना हो जिसे Hollywood के हर movie universe में unlimited parts आते ही रहते हैं और ऐसे ही अगर प्रशान ती नील को अपना एक universe create करना है तो कैसे भी करके उन्हें Rocky और Salar का connection दिखाना होगा फिर वो Captain America और Iron Man के बीच हुई Civil War की तरह भी हो सकता है या फिर Avengers The Age of Ultron की तरह भी हो सकता है या तो वो आपस में लड़ेंगे या फिर वो एक similar anime के खिलाफ लड़ेंगे लेकिन दोनों का एक screen पनाना जरूरी है साथ ही अगर हम प्रभास के किरदार को Rocky भाई के जैसा मानते हैं तो जगपती बाबू का किरदार अधीरा जैसा है जो उनके first look poster को देख कर ही पता लग जाता है तो वही प्रतवी राज का किरदार गरूडा जैसा होने वाला है जिनकी एक जहलक हमने teaser में देखी और उनके किरदार और गरूडा में एक similarity भी है जो हैं दोनों के serious expression और साथ ही कालाटी का जो गरूडा लगाता था वही प्रतवी राज के किरदार ने भी लगाया है और इन दुनों के बीच एक काफी तगड़ा connection भी निकल कर आने वाला है तो आपके क्या विचार हैं सालार का KGF के साथ connection होगा की नहीं हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राहे जरूर बताएं और देखते रहे हमारे चानल बॉलिग्राथ स्टूडियोज तो हमारी त्यारी ओडियंस डंकी कर तीजर देखा की नहीं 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 कि इस वीडियो में हम सालार को लेकर ही बात करने वाले पर क्या है ना कि आजकर सालार और डंकी हम साथ साथ हैं वाला काना काकर एकतार चर्चा में रहते हैं इसलिए पूचा मैंने खेर प्रभास की सालार दिसंबर में रुलीस होने बाली है और अब November मेना तो शुरू हो चुका है जिसके चल्दे makers कुछ marketing strategies अपनाने वाले हैं कुछ बढ़ना प्लान करने वाले हैं वैसे सालार के makers के दिमाग में क्या चल रहा है ये बस वही जाने पर ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में एक गाना हमें देखने को मिलेगा वैसे ये भी कहा जा रहा था कि प्रभास एक special song November में shoot करने वाले हैं उसके साथ कुछ posters भी सामने आएंगे और जिसमें 6-7 posters हो सकते हैं वैसे प्रभास की जनन दन पर आया poster fans को नाराज करके चला गया था पर अब ऐसा ना हो वैसे फ्रम की कास्ट में से किसी नेक इंटर्व्यू के वक्त कहा था कि नवंबर महिने में सालार की टीम सर्फ प्रमोशन पर ही ध्यान दे सकती है पूरा महिना सर्फ और सर्फ प्रमोशन अब ये डंकी की बज़ा से है या अगर ये क्लाश ना भी होता तब भी यही स्टार्टेजी अपनाई जाती ये तो वही जाने है वैसे पहले ये भी बताया गया था कि दो ट्फिरलस भी आ सकते हैं पर उसके बारे में अभी तक कुछ कनपरम नहीं है इनके प्लान्स चेंज होते रहते हैं एक ट्रिलर प्रभास को जनम दिन पर लाया जाने वाला था और दूसर नमबर में पर अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है जब परम 28 सितंबर को रिलीस होने वाली थी उस वक्त ये कहा जा रहा था कि जैसे ही टीजर रिलीस हुआ जिसमें हमें KGF वाइप्स आ रही थी क्योंकि ये परम KGF उनिवर्स में ही बनाई जा रही है तो उसकी वजह से परम का बर्ज काफी जादा बढ़ गया था तो वहां पर कुछ लोग ये भी अंदाजा लगा रहते कि आगे चलकर प्रमोशन में डारेक्टर प्रशान नील ऐसे से राजा मौली को भी ग्रांड प्रमोशन में इंवल्व कर सकते हैं और बहुत बड़ा मार्केटिंग कैम्पेंड भी चलाया जा सकता है वैसे सालार के मेकर्स अपने प्रड़क्ट को लेकर कापी जादा कॉन्फिडेंट डारा रहे हैं पर वो प्रमोशन में कमी तो नहीं रखेंगे क्योंकि सामें डंकी का बहुत बड़ा चैलेंज जो है और अपनी पर्म की मैसिव ग्रोप देखने के लिए सालार के मेकर्स कुछ भी कर सकते हैं कोई बड़िया सा पब्लिक इवेंट भी कर सकते हैं ठ्रिल लखो किसी खाल दिन पर भी ला सकते हैं पर इस पर मोहर लगना भी बाकी है मेरे दोस्त सो लेट्स वेट की यह कौन सा बॉंग फोरने वाले हैं जिससे नवंबर में दिवाली के साथ साथ एक और बढ़िया धमाका हो जाए तलहाल आपको क्या लगता है हमें कॉमेंट्स में जरूर बताए साथी वीडियो अच्छी लगी खूँ तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस अतना ही मैं प्रगती मिलूंगे आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए मुस्क्राते रहिए बाबाई वैसे दोस्तों देखा चाहे तो साल 2020 खुद को बहुत खुश नसीब मानना होगा क्योंकि इस साल को पता नहीं कितनी बढ़िया बढ़िया पल्मों के दर्शन हुए हैं जसमें पठान है, जवान है, गदर्टू है, लियो है और अब टाइगयोत्री है और अभी तो स्टॉक बाकी है जसमें आती है प्रभास की सालार, शारुख खान की डंकी और रन्वीर कपूर की आनिमल वैसे इसमें से गदर्टू और डंकी को छोड़ दे, तो बाक की सारी फिल्में जबरदस मास्क मसाला फिल्में हैं तो हम ये कह सकते हैं कि ये साल मास्क मसाला फिल्मों से भरा पड़ा है और अब ऐसे भी प्रभास की सालार भी मैदान में उतरने बाली है पर एक और action मसला तुम देखने मिलेगी ये एक positive side होगा तो दूसरा side ये भी हो सकता है ना कि बार बार सरफ action film में हमें देखनी पड़ेगी क्या मतलब non-stop एक ही जनर की film में देख देखकर 10 में से 5 बंदे तो बोर हो जाएंगे ना अब आप कहेंगी इससे लिए तो दूसरा option भी दिया गया है अगर सालार नहीं देखनी तो डंकी देख लो पर नहीं अभी तो हम बार सालार की कर रहे ना तो उसी की करते हैं और सालार में कूट कूट कर action sequences भरे पड़े हैं 750 वहिकल के साथ action sequences शूट किये गये हैं इतना ही क्यों बीस मिनट का एक ऐसा action sequence भी है जो समुंदर में देखने को मिलेगा और डार्क सेंट्रिक टीम के सालार बनाई जा रही है तो उसका impact काफी powerful होता है पर कहीं ऐसा ना हो जाए कि इस चकर में हमें action को overdose मिल जाए दरसल खलापती की new box office पर अच्छे आकड़े खटे कर रही है पर इसके second half को लेकर कुछ reactions ऐसे भी आयते कि second half में बहुत fight sequence दिखाने से लोग तंग आ गये हैं बोर हो गये है अगर हम tiger tree की बात करें तो सल्मान खान के पर जलबा तो दिखा रही है पर इसमें भी बहुती जादा action है और ऐसे ऐसे action sequence देना जो हम imagine भी नहीं कर सकते हैं हमारे imagination से को सोदू है और कहीं कहीं पर तो ये ठीक से execute भी नहीं किया गया है पर इससे होता ये ना कि कभी कभी storyline को धक्का पहुँचाता है अगर ठीक दर से balance बना कर ना रखे तो उपर इसमें वाइलेंस भी होगा और अगर रंडीत के आनमर्पम देखे तो उसमें भी action है ड्रामा है और वाइलेंस तो भी कुड़ कुड़ कर है और दोनों फिर्मों के डार्टर्स इसकी guarantee देते हैं कि हमारी पल में most violent फिर्में होगी तो सोचिए कि वाइलेंस के मामले में भी ये लोग एक दूसरे को टक कर देने वाले हैं तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि वाइलेंस का भी ना अब overdose मिल जाए तो ऐसी हालत में disappointment हो सकती है जो कि प्रभास की फिल्म के लिए बहुत महंगी पड़ सकती है अभी कहीं कहीं जगह पर नॉर्थ में specially action फिल्मों को extraordinary response भी नहीं मिल पा रहा है तो ऐसी situation में audience की expectation को फुल्फिल करने का बहुत बड़ा का सालार को करना पड़ेगा पर दूसरी बात ये है कि चिता करने की जर्वत भी नहीं है यहाँ प्रशान नीग जैसे डार्क्तर है जो content के मामले में compromise करके सर्फ action को overdose नहीं दे सकते क्योंकि KJF example तो हुमाई सामने है ही ऐसे मिसालार में action sequences को overdose नहीं होगा बलकि सही balance दिखाई देगा तलहाल आपका इस पर क्या कहना है हमें comments में सरूर बताए साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइप और शेयर करें आज के लिए बस इतना ही मैं प्रवती मिलूंगे आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए मस्कुराते रहिए बाबाई आज जो डारेक्टर्स इन दो बातों को ध्याय में रख कर कुई पर्म बनाते हैं कि कंटेंडेंस केंग और ओडियेंस भगवान है हमारी जज है उन्हीं की पल्मों को 500-1000 करोर क्लब में खेलने का वाउका मिलता है और जो यह बात ध्यार में नहीं रखते हों उनकी बैस पानी में चली जाती है अब आप कहेंगे कि सालार को लेकर यह सब कहने की क्या जरुवत है जरुवत तो है ना भाई उनकी सालार में प्रभाव को स्टार्डम है डारेक्टर परशान जो कर career पर आप स्टूरी भी तो देखोगे ना यह स्टूरी तो होता है जो हमें तीन घंडा कर अम रंखती है तो यह सब कहने की वजह यह है कि प्रभास ने हैफ्रय की बनाइज है वह भी फbayव जिसकी वजह थी बहुत ही बखवा स्टोरी लाइन अब वो तीन पल में आपको पता ही होंगी साहो राधेश्याम और आदिपुरुष पर सालार में प्रभाद ऐसे गलती दोराना नहीं चाहते हैं और नहीं कोई और उनका माइंडसेट है कि अब ऐसा करना है कि बस अच्छा काम करना है अच्छी स्कृट अच्छी डायटन इस इक्वल टू हजार करोर अब प्रशाद दील जो की एजियाथ यूनिवर्स में सालार बना रहे हैं तो उसकी वजह से डंडे की कोई जर्वत नहीं है क्योंकि स्टो मुल्टिपल ड्राफ्ट बनायतें ताकि फल्म के सकेंड हाप को मजबूत बना सकें उन्होंने सकेंड हाप के लिए पता नहीं कितनी बार उसे रिराइट किया होगा अपने राइटर्स पीम के साथ क्योंकि एक बार स्टोरी पक्की बन गई तो फल्म का आधा सक्सिस तो व बक्त आने पर ही मालूम चल पाएगा पर प्रभास की उपर अब फंद्रा सौ करोड का प्रेशर है जैसे उनकी अपकमिंग फल्म कल की टू एट नाइन एट एडी छे सो करोड के साथ बन रही है पर उनकी एक हॉरर कॉमेडी फिर्म धाई सो करोड में बन रही है डारेक्ट या पर नहीं और पहली रिलीज होगी सालार तो तुलहाल आपको क्या लगता है प्रभाग क्या इस बार हमारे उमीदों पर खड़े उतर पाएंगे या पर नहीं हमें कॉमेंट्स में बताएं साथी वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और श्यर करें आज के हम इस क्रिस्मस पर भारती सिनेमा की तिहास के सबसे बड़ी क्लैश में से एक को देहने की तयार है जी है हम बात करें बॉक्स ओफस पर डंग की वोसे सालार के हाई वोल्टेज क्लैश की जहां दोनों पर्मों के राक्टर्स पैंस को ज़्यादा से अपनी तरफ अट्राक करने में को एक असर नहीं छोड़ रहे हैं वहीं प्रभास यानि कि सालार का केजियव स्टार यर्ष के किरदार रॉकी भाई के साथ कनेक्शन उस पूरे के पूरे क्लैश को सालार की तरफ जारा जुकाता है साती हमें ये भी नहीं कह सकते कि ये एक अफवा है क्योंकि केजियव इनिवर्स के डाय हाट पैंस ने हमारे सामने ऐसी कई सारी थियोरी रगती है जिन्हें देखकर तो ऐसा ही लगता है कि केजियव और सालार एक दूसरे से डारेक्ट कनेक्टेड है इन सभी थियोरी में से मेरी सबसे पेवरेट थियोरी है सालार का रोकी भाई को बचाना लेकिन फर्मान बनकर नहीं हम यहां ऐसी थियोरी की बात कर रहे हैं जिसके हिसाब से सालार को रोकी भाई को पकड़ने का कॉंट्राक दिया गया है और वो contract उसे अफरीकी गूल स्मगलर ने दिया है जिसे रॉकी का उसके देश में आकर उस पर राज करना ज़रा भी पसंद नहीं आया और साथी रॉकी ने 16 मुलकों में जो क्राइम्स किये हैं उसके बाद उसके दुश्मन भी काफी सादा बढ़ गए हैं और उसका सबसे बड़ा दुश्मन है यह अफरीकी स्मगलर क्योंकि उसे रॉकी और इनायत खलील दोलों ने थोका दिया है रॉकी भाई की डारेक्ट डील तो आपको यादी होगी उसका जखर केजी अबटू में हुआ था और उसे डील को पूरी करने के चकर में उसने अपने दुश्मनों की संग्या पढ़ा दी और अब इस अंडरवर्ड के डॉन ने अपने लेप्ट हैंड मैन यानि कि सालार को रॉकी को मारने का कॉंट्राइक दे दिया है उसे पकड़ने का कॉंट्राइक दिया है लेकिन जब सालार के अजेप में आता है तो वो द पूरा करेंगे लेकिन कहानी इतनी सिंपल भी नहीं होगी क्योंकि पहले रॉकी और सालार के बीच फाइट होगी और फिर वो दोनों एक होंगे यह थियोरी बात की सबी थियोरी से अलग है और लॉजिकल भी है इसलिए मेरे हिसाब से हम ऐसा को सालार में देखना एक्सपे वीडियो को लाइक और शेयर करें आज के लिए बस इतना ही डाप प्रोवेत ही विरूंगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रही है उसका आते में लिए बाब आए कौन सी फोटो लीग हुई प्रभास की? हलो एक बार फिर साब सभी का स्वागत है बॉनिगराद स्टूडियोस में और मैं हूँ आपके साथ हनुश्का त्याकी सलार एक अपकमिंग इंडियन आक्शन फिल्म है जो दो चात्ते ही इसमें रिलीज होगी और इस फिल्म के डिरेक्टर प्रशान दिये हैं जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वह अपने पूरे इंडिया के वन अफद द फेमस डिरेक्टर स्के लस्ट में भी शामिल हो गए है प्रसान नीली केज़िफ चाप्टर 1 और केज़िफ चाप्टर 2 डिरेक्ट करी है जो ओल्रडी वर्ल्ड फेर्मस मूवीज बन चुकी है सलार मूवी होमेबल फिर्म्स प्रडॉक्शन हाउस के अंडर ही प्रिडूस हो रही है जिसके प्रिडूसर है विचे केज़िफ की फ्रेंचाइज ही भी होमेबल फिर्मस के अंडर ही प्रडूस हुई है सलार मूवी की में स्टार है प्रभास और इनको पूरी दुनिया जानती है क्योंकि इन्होंने ससाजमॉली की फिर्म बाहु बली में काम किया है और बाहु बली टू दे कंक्लूजन इंडियन सिनिमा की सेकिंड हाइस ग्रॉसिंग फिल्म है और इनकी आक्टिंग इस फिल्म में लोगों को काफी पसंद भी आई थी प्रभास ने भी रीसिंटी एक फिल्म करी है जो आमजन प्राइम वीडियो पर है जिसका नाम है रादे शाम और इस मूवी के अलावा भी इनोंने बहुत सारी मूवीज करी है जैसे मिर्ची, साहो और रिबेन इस फिल्म में प्रभास के साथ और भी टालेंटी डाक्टर्स काम कर रहे हैं जैसे पृत्वी राद सुकुमारन, शृति हसन और जगपती पावु शृति हसन ने बॉलिवर्ट फिर्म में काफी काम किया है जैसे लग जिसमें संजेद दद्भी थे और रमाय वस्तवया भी और साथी शृति हसन के फादर को सबी जानते हैं कि वो कितने महाना आक्टर हैं पृत्वी राद सुकुमारन, शृति हम से तेल्गो फिर्म इंडास्टी में 12 साल बाद एंटर करेंगे और उन्हें देखने के लिए उनके फान्स बहुत जाब एक्साइडिट है उनकी लास्ट फिर्म टेल्गो इंडास्टी में पुलिस पुलिस थी जो 2010 में रिलीज हो थी तो चली दोस्तों अब थोड़ी सी और चीज़े जान लेते हैं इस फिर्म के बारे में सोशल मीडिया पर सलार फिर्म के फोटो लीग हो गई थी जिसमें प्रभाज सूट में खड़े हुए हैं और फिर्म मेकर्स बहुत कंसर्ण थे इस चीज़ को लेकर क्योंकि एक सर्प्राइज एलिमेंट हो जो चाहते हैं कि ओडिन्स को मिले वो नहीं मिलेगा अगर ऐसी फोटो लीग हो जाएंगी तो फान्स को प्रभाज के लिए एक फोटो बहुत जादा प्रसंद आई है और वस फोटो को देखके फान्स और भी जादा एक्साइटिन है इस फिर्म के लिए अभी तक सलार फिर्म से कोई भी ओफिशल नियूज नहीं आई है जिसके वज़ा से फान्स काफ़ी फ्रस्टेटेड़ है क्योंकि फिर्म के डिरेक्टर प्रशान नील ने प्रॉमिस किया था फान्स को कि में मलत में फिर्म के बारे में कोई ना कोई डीटेल वो शेयर प्रशान की भी एक फिर्म एक हजार करोड को क्रॉस कर चुकी है प्रभास और प्रशान नील की इस फिर्म से लोग काफ़ी एकस्पेक्ट कर रही है क्योंकि इन दोनों ने अपनी रेपिटेशन कुछ ऐसी ही बना ली है ऐसे में फिर्म मेकर्स के लिए टाफ हो जाता है फ् फिर्म्स को मार्वल उनिवर्स की तरह बनाने का जो कि वर्ल्ड वाइट पॉपिलर है प्रशान नील कैसा होगा प्रभास का लोग इस फिल्म में नमस्कार एक बार प्रसाब सभी का स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुश का त्या लिया फिल्म के बिहाइंड दो सीन को शेयर करने के लिए वीडियो में देखा जा सकता है कि प्रशान नील आर्ट डिरेक्टर शिवा कुमार को कुछ एक्स्प्लेइन कर रहे हैं वीडियो शेयर करते हुए उन्होंने लिखा प्रभास के अलावा सलार फिल्म में शृति हसन, पृत्वी राट्सू कुमारन, जगपती बाबू, मदू गुरू सुआमी और ईश्वरी राउ हैं इस फिल्म में प्रभास एक डानमिक रोल में दिखने वाले हैं शृति हसन इस फिल्म की फीमेल लीग कास्ट हैं यह फिल् भूवन Г Rigda और फिल्म दिरेक्टर रआवी बस्लूल है इस फिल्म का प्रडाक्शन भी वही प्रडाक्शन हाॉस कर रहा है जिसने क एजएफ को प्रडीष किया था यानि की हुमेबल फिल्म जिस तशाय से इस इस फिल्म का बजट बताया जा रहा है ऐसा लग रहा है कि यह फर्म भी के जिब की तरह All India Cinema हिट होने वाली है हाल ही में फर्म का पोस्ट रिलीज हुआ है जिसमें प्रभास को काफी एस्थेटिक लुक में देखा जा सकता है प्रशांद इस समय एक तेलगो फर्म बगीरा पर काम कर रही है जो इसी साल रिलीज होने वाली है प्रशांद इस फर्म में राइटिंग और स्क्रीन प्ले का रोल प्ले कर रही है जो काफी इंपोर्टेंट है इनके लिए प्रभास के लिए प्रजेक भी काफी इंपोर्टेंट है बिकाज उनकी लास्ट फर्म रादेशाम इतना टाइम पैक्ट नहीं कर पाई थी जिस प्रकार की उनकी फान पॉलोइंग है ऐसे में दोस्तों देखना होगा कि सलार कैसे इंपाक्ट करने वाली है इंडियन सिनिमा पर सूपरस्टार यश के बाद प्रशान ने प्रभास पर दाव लगाया है तो कुछ सोच कर तो लगाया होगा क्योंकि वो आल-टाइम ब्लॉगबस्टर फिल्म बाहु बली सीरीज के सूपरस्टार्स है ऐसे में फिल्म को भी ब्लॉगबस्टर बनाने की पूरी कोशिश की जाएगी आशा करते हैं आपको हमारी आच्छी वीडियो जरूर पसंद आई होगी अगर प्रसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक और शेयर करना मिल्कुल न भूले हम फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ में तो आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे बॉलिगराद स्टूडियो जरूर एक बार फिरसा आप सभी का स्वागत है बॉलिगराद स्टूडियो जरूर में और मैं हूँ आपके साथ हनुषकति आगी सलार एक अपकमिंग इंडियान आक्शन फिल्म है जो 2023 में रूलीज होगी और इस फिल्म के डिरेक्टर प्रशान दील है जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वो पूरे इंडिया के वन अफ दा फ्रेमस डिरेक्टर्स के लिस्ट में भी आ गई है दोस्तों प्रशान नील ने केजिएफ चाप्टर वन और केजिएफ चाप्टर टू डिरेक्ट करी है जो अल्री वर्ल्ड फेमस मूवी बन चुकी है सलार मूवी होमेबल फिल्मस प्रोडक्शन हाउस के अंडर ही प्रेडियूस हो रही है जिसके प्रेडियूसर है विजे केजिफ के फ्रेंचाइजे भी होमेबल फिल्मस के अंडर ही प्रेडियूस होई है सिलार मुवी में में स्टार हैं प्रभास और इनको आप पूरी दुनिया जानती है क्योंकि इन्होंने ऐसे स्राजमॉली की फिल्म बाहु बली में काम किया था और बाहु बली टू दे किंक्लूजन इंडियन सिनिमा की सेकिंड हाइस ग्रॉसिंग फिल्म है और इनकी आक्टिंग लोगों को बहुत ज़्यदा पसंदाई थी प्रभास ने भी रीसेंटली एक फिल्म करी है जो आमज़न प्राइम वीडियो पर है जिसका नाम है रादेशाम और इस मूवी के लावा भी इन्होंने बहुत सारी फिल्म करी जैसे मिर्चि साहो और रिबेल इस फिल्म में परभास के साथ साथ और भी टालेंटेड डाक्टर्स काम कर रही है जैसे प्रत्वी राद सुकुमारन श्रतीहसन और जगपती बाबू श्रतीहसन ने बॉलिवद फिल्मस में भी काम किया है जैसे लग जिसमें संजद अद्वी थे और रमाय वस्तवया भी और साथ ही शुत्य हसन के फादर को सभी जानते हैं कि वो कितने महान आक्टर है पृत्वी राजसु कुमारनस फिर्म से तेलगू फिर्म इंडास्ट्री में बारा साल बाद दुबारा से एंटर करेंगे और उ से लोगों को पता लगा है कि बाहु बली के स्टार और केज ये फ्रिंचाइजी के डिरेक्टर साथ ही काम कर रहे हैं तब से लोग सिलार फिर्म को लेकर बहुत जाद एक्साइडिड हैं बट रीसिंट्ली ही किसी एक फैन ने त्रेटनिंग नोट लिखा और उसमें में में प्रिशान नील ने कुछ टाइम पहले फैन्स को प्रॉमिस किया था कि वस फिल्म को लेकर जल्दी अपडेट देंगे बट किसी रीजन की वज़ा से वस प्रॉमिस को पूरा नहीं कर पाए और एक महीने से ज्यादा हो गया जिसको लेकर फैन्स नाखुश हैं फैन्स ने अ इस मन्त तो अपनी जान दे देगा सलार फम का ट्वीजर रिलीज हो चुका है और फांस को बहुत जादा पसंद भी आ रहा है इस अक्शन पाक्ट फिल्म को लेकर फांस सूपर एक्साइट है इस फिल्म की चीजे बहुत जादा देले इसलिए भी हो रही है क्यूंकि प्रशांत नील जिनके बारे में अब पूरी दुनिया जानती और इसी के साथ वो पूरे इंदिया के वन आफ दे फेमस डारेक्टर्स के लिस्ट में आ गए हैं प्रशांत नील ने केजे फ चाप्टर वन और केजे फ चाप्टर टू डारेक्ट करी है जो अल्रेडी वोर्ल्ड फेमस बन चुकी है इस फिल्म में में इंग स्टार प्रभास है और उनके साथ इस फिल्म में शृती हसन भी दिखेंगी प्रभास ने अभी रिसेंटली एक फिल्म करी है जो एमेजन प्राइम वीडियो पर ही है जिसका नाम है रादेश श्यां और इस मूवी के अलावा भी इनोंने बहुत मूवीज करी है जैसे मिर्ची, शाहो और रिबेल बाहुवली 2, केजेफ चाप्टर 2 और ट्रुपल R के बाद फैंस साउथ इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा चाहने लगे हैं और जब से लोगों को पता चला है कि बाहुवली के स्टार और केजेफ फ्रेंचाइजी के डारेक्टर साथ ही काम कर रहे हैं तब से लोग सालार फिल्म को लेकर बहुत एक्साइटेड हैं सालार नेक्स्ट योर रिलीज होने वाली है और साथ में इस फिल्म से कंपीट करने वाली बहुत सारी फिल्म होने वाली है सबसे में जो चीज है वो ये है कि सालार मुवी के कॉम्पिटीशन में शारू खान के फिल्म पठान होने वाली है पठान फिल्म में काफी फेमस आक्टर्स होने वाले हैं बॉलिवुड के जैसे जॉन अब्राहिम और दपेका पाड़कोन शारुख खान में लीड है इस मूवी के और इसमें शारुख खान का रोल बहुत इंट्रस्टिंग रहा है पठान मूवी के बारे में एक और चीज जो पता चली है वो है कि इस मूवी में जॉन अब्राहिम का रोल कुछ ऐसा है कि वो सिर्फ पैसो के लिए काम करते हैं उनकी कोई भी नाशनालिटी नहीं है और सिर्फ पैसो के लिए ही काम करते हैं मुवी में वो रश्यन माफियास के लिए काम करते हैं और इंडिया में कोवर्ट गन राकेट रन कर रहे हैं। पठान मुवी के बारे में ये पता चला है कि इविंचुवली जॉन एप्राहिम की एसार के और दिपिका पाडुकोन से लड़ाई भी हो गई है। शारुक खान और दिपिका पाडुकोन मिशन पर होते हैं इस राकेट को बस्ट करने के लिए। ऐसा बताया जा रहा है कि इस मुवी में सलमान खान बहुत कम सीन्स के लिए दिखेंगे। टाइगर के रोल करते हुए। उनका क्यारक्टर शारुक खान को रश्यन माफिया से ब बहुत बड़ा नाम है। हम सबने शारुक खान की मुवी देखी हुई है। और मुवी को देखते ही समझ जाता है कि मुवी का बजट काफी ज्यादा है क्योंकि आखिर वो फिल्म है तो शारुक खान की ही। रिपोर्ट्स के थ्रू पता चला है कि पठान मुवी के लिए श SRK के अलावा भी जॉन इब्राहीम ने इस मुवी के लिए 20 करोड फीज रखी है और दिपिका पाडुकोन ने 15 करोड लिया है। पठान मुवी में बताया जा रहा है कि आशुतो श्राना का रोल इस मुवी में एक रॉज जॉइंट सेकरेटरी का होगा। डिरेक्टर सिधात आनंद और प्रोडियूसर आदित्य चोपडा ने कहा कि इस मुवी में आशुतो श्राना को कास्ट करने का आइडिया उन्हें उनकी मुवी वार से मिला। आशुतो श्राना ने डिंपल कबारिया और एसारके के साथ अल्रेडी शूटिंग स्टार्ट कर दी है मुंबई के यश राज स्टूडियोस में डिंपल कबारिया का रोल इस मुवी में रॉज एजिंट का हुगा। और साथ में शूटि वसन दीगी है तो चलिए शुरू करते हैं प्रभास की गाथा किसी भी एक्टर गीतार प्रभास भी नॉर्मल एक्टर थे जो समय समय पर मुवीज कर दे हैं कुछ रेटों थी तो कुछ फ्लॉग तो कुछ फ्लॉग तो 2015 में जब लॉग बस्र बाहु जब कोई एक्टर पनी जिंदगी के पांच साल इसी मूबी में लगाने का चांस नहीं लेना चाहते तब प्रभास में ले चांस दो है और आप तो इसका रिजर्ट जानते ही हैं और वो कहां पहुच गए यह हम सब को पता हैं वैंका टेज सत्यनाया एं प्रभास राजू उपल पार्थी इनका पूरा ना है नाएटीन समेटीनाय में प्रड्यूसर सूरे नाया राजू की घर पैदा हुए यह एक प्रड्यूसर और एक्टर्स की फैमिली से बलाग पड़ते हैं तो टैलन इनके खून में ही दौरता है पर आपको शान के है हैरानी होगी कि यह कभ 2002 में प्रबास की पहली मूवी इश्वर आया पर यह जादा चैनल नहीं पर अग्डी मूवी 2003 में आई रगवेंदर भी फ्लॉप होगी पर 2004 में वर्शन जो ब्लॉबस्टर रली और इनके करियर को इसमें उड़ा हुए इनोंने रॉमांकिक और अच्छल थ्रिलर दोनों ही अब आया इनकी लाइफ का टॉर्निंग पॉइंट जहां से ऐस राज मौली के 2015 में आई बाभु बली दब बिग्री यह मूवी कई लैंगजेज ऐसे ता मिलकर मेंटते लोगो मल्यालम हिंदी में भी रिजीज यह मूवी थर्ड हाइस ग्रॉस प्रॉफिट देने वाली मू यह मूवी प्रामेट्स पे सस्पेंस पेश हो दी और ओडियम्स बहुत ज्यादा वेट किया इसके बाद टूटी में जो 2017 में बड़े पंडे पर आया बहु बली तू दस दिन के अंदर ही सौफरों से ज्यादा कमने इसके बाद प्रभास पहले ऐसे अक्रबली जिल्लोग प्रशांथ नील का जमाना टेलगो फिल्म में प्रशांथ की एंट्री फिल्म का लोकेशन हुआ ते सालार डारेक्टर और स्क्रीन राइटर प्रशांथ नील की अपकमिंग फिल्म इस फिल्म में हमें प्रभास और शृती हसन लीज रोल में नजर आएंगे प्रशांथ अपनी डारेक्शन की कला से कर्णाणा फिल्म इंडस्री के स्टांडर्स बढ़ा चुके हैं प्रशांथ का तेलिगू इंडस्री में ये पहला प्रोजेक्ट है सालार का बजट दो सो करोड होगा और सिर्फ प्रभास की फीज ही एक सो करोड होगी जी हाँ दोस्तों बजट का 50% हमें प्रभास की जेब में जाता दिखेगा प्रभास ने फिल्म बाहु बली में अपनी आक्टिंग से सब को प्रभावित किया और पूरे दुनिया में अपनी आक्टिंग से नाम बनाया प्रभास काफी इंट्रोवोर्टेड और सिंपल इंसान है वहीं पर प्रशांत नीलिंडिया के टॉप डैरेक्टर्स में अपनी जगह बना रहे हैं प्रशांत के तीन पार्ट में बनी और बनने वाली फिल्म कफी ज्यादा हिट रही और लोगों को ये फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई फिल्म की कहानी डारेक्शन और आक्शन सीन्स ने लोगों का दिल जीत लिया सिनेमा घरों में खोब सीटी भी बजी केजिएफ चाप्टर वन ने बॉक्स आफिस पर दो सो पचास करोड का कलेक्शन किया और केजिएफ टू ने बारा सो करोड अप्रॉक्सिमेटली ये सारे फिल्म की वज़े से प्रशांत नील और उनके साथ काम कर रहे आक्टर्स का भी सितारे चमक रहे हैं लोग ये फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड है तो ये थी प्रशांत से जुड़ी खबरे अब हम बात करेंगे फिल्म के लोकेशन की फिल्म के शूटिंग की शुरुआत विशाखा पत्नम से किसी गोल्ड माइन से शुरू हुई हमें इस फिल्म में भी कुछ माइनिंग से कनेक्शन दिख सकता है फिल्म की 30% शुटिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये फिल्म हमें 2023 के समर में रिलीज होती हुई दिखाई दे सकती है सालार 2023 की highly anticipated movie रहेगी ये प्रशांत का तेलोगो फिल्म में पहला प्रोजेक्ट है इसलिए प्रशांत काफी ज़्यादा excited रहेंगे साथ ही साथ बाहुबली के अक्टर प्रभाज भी फिल्म सालार में हमें शुरूती हसन आद्या का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगी और ये एक romantic action movie होगी शुरूती हसन को इस फिल्म में एक करोड का पेचेक भी मिलेगा शुरूती हसन काफी कम फिल्म में आई है शुरूती आखरी बार Amazon Prime की वेब सीरीज बेस्ट सेलर में नजर आई थी तो दोस्तो ये थी सालार से लेके कुछ खबरे इस फिल्म के बारे में जाने के लिए हमारे साथ बने रहे क्यों हुए थे परशांत नर्वस किसने रची फिल्म की कहानी क्या हमें दिखेगा ब्रोमेंस हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रैड स्टूडियोज में फिल्म सालार डारेक्टर प्रशांत नील की अपकमिंग फिल्म है इस फिल्म में लीड रोल में प्रभास और शूरती हचन दिखाए देंगे फिल्म के लिए प्रभास हाल ही में वेट लोस कर रहे हैं क्योंकि प्रशांत प्रभास की बोड़ी पे पोस्ट प्रोड़क्शन काम नहीं करना चाहते इस वज़ा से प्रशांत काफी नर्वस है और चाहते हैं कि प्रभास एक अच्छे फिजीक में आए जिससे उनके शूट अच्छे से शूट कर सके प्रभास वेट लूस करने में लगबग लग गए हैं और काफी जल्द हमें अच्छे फिजीक में नजर आएंगे लेकिन प्रभास एक अभी माइनर इंजरी को लेके फेस कर रहे हैं जिसे वो जल्दी रिकवर कर लेंगे रिकवरी के लिए वो स्पेन गए लेकिन अभी उन्हें कुछ महीनों के लिए रेस्ट करने को कहा गया है रही बात फिल्म के शूट की तो शूटिंग शूरू हो चुकी है फिल्म की शूटिंग तेलंगाना में शूट होनी शूरू हो चुकी है अब तक 30% शूटिंग हो चुकी है फिल्म का 1st schedule फेरवरी 2021 में रिलीज हुआ लेकिन फिल्म अभी हाट पर आ चुकी है प्रभास की रादे शाम और प्रशांत की KGF 2 के रिलीज के कारण खबरों के अनुसार इस फिल्म की शूटिंग इस साल रैप अप हो जाएगी और 2023 में रिलीज हो जाएगी तो दोस्तो ये थी फिल्म के शूटिंग को लेके कुछ खबरें अब हम बात करेंगे किसने लिखी फिल्म की कहानी तो दोस्तो ये फिल्म की रचना डारेक्ट प्रशांत नीर ने खुद ही की है प्रशांत नीर काफी क्रियेट्व डारेक्टर और राइटर हैं उनकी रची सारी फिल्म्स सूपर हिट रही है प्रशांत की पिछली फिल्म KGF के हिट जाने से इस फिल्म से उमीदे और भी ज्यादा बढ़ गई है और प्रशांत और एक्टर प्रभास के उपर भी प्रेशर बढ़ गया है प्रशांत की लिखी ये कहानी औरिजिनल है और ना ही किसी फिल्म का रिमेक तो दोस्तो ये थी फिल्म की कहानी अब हम बात करेंगे फिल्म के कैमियो की तो दोस्तो इस फिल्म में हमें मल्यालम एक्टर प्रिथविराज सुकुमारन कैमियो के रूप में दिखाई देंगे प्रभास काफी खुश हैं इस मल्यालम एक्टर को लेके इस फिल्म में ये फिल इनमेटोग्राफी की पीछे की भौन गोडा को दी गई है, यूवी क्रियेशन ने कई सारी फिल्मों को प्रोड्यूस किया है, जैसे मिर्ची, रादेशाम, साहो, रन राजा रन और हैपी वैडिंग, अब देखना ये रहेगा कि कैसी होगी इस फिल्म से इनको प्रोफिट, क काफी ज्यादा बढ़ा दिया गया है, के जी एफ की सक्सेस को देखकर इस फिल्म में डार्ट सेंट्रिक थीम यूज होगी, और ये टेकनोलोजी फिल्म तैनात, बैटमेन, ट्रायलोजी और मैट्रिक्स, इस टेकनोलोजी के इस्तेमाल से फिल्म की इमेज और भी बढ़ ज कैसे, ये फिल्म तैलगू, तमिल, मले आलम, हिंदी और कनाडा में नजर आएगी, ये फिल्म प्रफशांत की पहले फिल्म है, तैलगू में, ये फिल्म के OTT राइट्स के लिए 200 करोड की ओफर हुई थी, इसके साथ एक और बड़ा सवाल रहेगा, कि के जी एफ के वर्ड वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्खोना भूने। जगपधी बाबू अतिश्वरी राओ, इस फिल्म में शुदी प्रभास के लाब इंट्रस का रोल प्ले करेंगी और फिल्म में का नाम होगा आध्या, वहीं पर प्रभास का नाम होगा सलार और बाबू का नाम होगा राजा मनार, वहीं पर इश्वरी सलार की मा का रोल प् हुए कि वो पूरे भारत और वर्ड वाइड में फेमस हो गए इसके बाद बाहु बली टू आई जिसने कई सारे बॉक्स ओफिस रिकॉर्ट को तोड़ दिया था इस फिल्म के अलावा प्रभास फिल्म आधि पुरुष में भी साथ करोड रुपे चार्ज करने वाले हैं तो 30% शूट कंप्लीट हो चुका है यह फिल्म के कुछ सींस बल्गेरिया में भी शूट के गए हैं दोस्तों इस फिल्म को लेकर काफी सारे लोग एक्साइटेड है और सूत्रों के माने तो यह फिल्म एक हजार करोगा का कलेक्शन करने की प्लाइन कर रही है प्रभास ने इस साथ साथ सॉंग्स भी गाती हैं दोस्तों उन्हें अपने सॉंग का डेब्यू 2000 में किया था फिल्म हेराम से शूति ने फिल्म में आस लीड डेब्यू किया बॉलिवड फिल्म लक से जो बॉक्स आफिस पर ठीक ठाक चली थी शूतिन और भी कई फिल्म इंडस्टीज में क जल्यारे में पैन इंडिया आजकल ये शब्द काफी सुनने को मिल रहा है बॉलिवड टॉलिवड ये सब खत्म सिर्फ इंडियन सिनेमा एक फिल्म हर लेंग्वेज में फैंस तक पहुंचाना तो ये तब शुरू हुआ जब प्रभास की फिल्म आई थी बाहुवली लेकि तो आपने देखा था कि किस तरह केजियर 3 और सालार का कनेक्शन पिछली वीडियो में दिखाया गया था अभी कुछ दिन पहले ही सालार के डायरेक्टर प्रशान नील ने फैंस के साथ सालार की फर्स टीजर की बात शेयर की थी उन्होंने बताया कि इस फिल्म का टीजर 2022 क एंड तक आउट कर दिया जाएगा और शूटिंग के दौरान प्रभास के सीन के कुछ छोटे मोटे पिक्चर्स भी लिख हुए थे सालार की शूटिंग 30-40 परसंट तक पूरी हो चुकी है और साथ ही इसे एगले साल 2023 के किसी भी शुरुआती महिने में रिलीस कर दिया जा इसलिए वो इस फिल्म के लिए काफी महनत कर रहे हैं और एक वज़ा ये भी है कि इतनी जल्दी टीजर रिलीस क्यों नहीं किया जाएगा क्योंकि KGF की हिट अभी भी लोगों के अंदर ताजा है ऐसे मगर प्रभास का टीजर आता है तो प्रभास और यश्च के तो हीरो के साथ साथ विलेन भी बराबरी के होंगे जी हाँ फिल्म में मलयालम एक्टर प्रित्विराज को खलनायक के रूप में देखा जाएगा प्रित्विराज एक एक एक्टर होने के साथ साथ प्रड्यूसर डायरेक्टर और एक प्लेबैक सिंगर के तौर पर मलयालम स शिरुवात नंदनम से हुई थी ये एक बहतरीन फिल्म थी और जहां तक बजट की बात करें तो इस फिल्म का बजट है 500 करोड और ये एक साथ 12,000 स्क्रीनों पर दिखाई जाएगी साथी प्रशान भी अपने आने वाली साली फिल्मों में किसी भी तरह की कमी नहीं देखना चाहते फैंस को उनकी फिल्मों से काफी जादा उमीद है और ऐसे में वो कोई रिस्क भी नहीं लेना चाहते तो दोस्तों क्या प्रभास की आने वाली फिल्म सालार के लिए एक्साइटेड है आप अपना जवाब हमें ज़रूर बताएं लाइक और शेयर करना बिल्कुल न निश्का त्यागी सनारीक अपकमिंग इंडियन आक्शन फिल्म है जो 2023 में रिलीज होगी और इस फिल्म के डिरेक्टर प्रशान दी है जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वह पूरे इंडिया के वन अब द फ्रीमस डिरेक्टर्स की लिस्ट में भ बहुत जादा एक्साइटिड है सलार फर्म अक्चुल में मुवी इंडस्ट्री को चेंज कर सकती है अपने काम से चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे सलार फर्म के रिलीज होने से पूरी फिल्म इंडस्ट्री चेंज हो सकती है इंडिया की सबसे पहले तो डीसी टेक्नॉल यूज करने वाली फर्स्ट फिल्म होने वाली है फ्रांस को फर्स टाइम ऐसा एक्सपीरियंस मिलने वाला है जिसकी वज़ा से हो सकता है कि सलार सूपर हिट हो जाए और आगे जाकर और फिल्म इसे रीजन की वज़ा से सलार फिल्म हो सकती है चेंज कर दे फिल्म चेंज जाएगी। कुछ टाइम पहले फिल्मेकर्स ने कहा कि सलार फिल्म के डिरेक्टर प्रशान नील सोच रहे हैं सलार को एविंजर्स की तरह बनाने का। सलार में प्रभास होने वाले हैं और सलार से पहले प्रशान नील केजिर चाप्टर 2 भी बनाई है जिसमें में हीरो यश थे अब हो सकता है कि आगे जागे किसी फिल्म में यश और प्रभास दिखाई दे दोस्ता आपको बता दे कि मार्वल पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा फेमस है और मार्वल वर्ल की नमबर वन फ्रेंचोईजी है मार्वल की मूवीज में हमने देखा है कि सारे सूपर हीरोज एक साथ पाइट करते हैं और एक ही फिल्म का हिस्सा होते हैं अगर प्रशान नील का आइडिया यश और प्रभास को साथ में लाने और दिखाने का और दोनों को ही एक फिल्म का हिस्सा बनाने का है और अगर वो सक्सेस्फुल हो जाता है तो इंडियन फिल्म इलास्टी के लिए बहुत बड़ा डिवलीशन बन सकता है क्योंकि आज से पहले बहुत कम फिल्म सी हैं जिसमें हमने ऐसे आक्टर्स को साथ काम करते हुए दिखा है इससे पहले हमने देखा है कि रो इस शैटी ने ट्रॉय किया है अपने फिल्म में इस कंसेप्ट को यूज करने का उन्होंने सबसे पहले सिंगम डिरेक्ट करी और पर सिंगम टू जब ही दोरों फिल्म सा गए और लोगों को बहुत पसंद आई तब उन्होंने रनवीर सिंग के साथ सिंभा डिरेक्ट करी जिसमें एंड में उन्होंने अज़देवगन का एक कैमियो रोल किया जिसमें रनवीर सिंग और अज़देवगन साथ देखने को मिले और इस कॉलाबरेशन से फैंस बहुत ज़दा खुश थे अब उसके बाद उन्होंने कुछ टाइम पहले ही सूरेवण शिरेक्ट करी है जिसमें अक्षे कुमार में इन हीरो थे और उनके साथ कैटरीना कैफ भी थी बटकना ही नहीं दोस्तों अक्षे कुमार के साथ फिर्म में अज़देवगन और अनवीर सिंग भी थे और तीनों का कॉलाबरेशन लोगों को बहुत जादा अच्छा लगा और इन तीनों को एक साथ कोई फिर्म में नहीं ला पाया था इन्होंने एक फिर्म करी है बट उसमें एक अक्टर के लावा बाकि आक्टर्स का कैमे रोल रहा है और ये रोल रहा था तो थोड़े टाइम के लिए ही तो अगर प्रशान नील सोच रहे हैं तो ऐसा फर्स टाइम होगा जो एविंजर्स टाइप लाएंगे और फान्स को एकसाइट करेंगे प्रबास नहीं के बाहु बली अंदाज प्रबास ते अलग ही लेवल की उचाइथी साउट फिल्म इंडॉस्ट्री जैसे कि हम जानते ही हैं बाहु बली की सक्सस की वज़ेसे वाल वॉड स्टार्स को टोरिंग का सामना भी करना पड़ा था बाहु बली यानी की प्रबास साहु बली के बात भी रुखे लिए और उन्हें दो बड़ी फिल्में की जैसे की साहु और आदेशी बात करेंगर साहु की साहु एक एक्शन सस्पेंस करती और उन्हीं दूसरी तरफ रादेश्याम एक रोमांटिक लिए प्रबास अब जुद गए अपनी आपकविन फिल सबसिघन भादिध उन्हीं करीया कर देबेट ऊग्रम्से या किया प्रशान की लाइफ का थारिंग पौरा नीजकर नाम प्रशान काढ़ी tahram – यहां गखेव प्राशान का जन 6 जून 1980 जब पुशान से एक इंट्रुव्यमा पूछा गया कि उनके फिल्म इंडरस्टर्रेम कतब कैसरा रखे तब उन्हें क nella की उन प्रुषानद एक इन्डरस्टर्री की चाज़ा गया एक उनने का फिल्मी उतार जडाव भी देके हैं और उन्हें कि ये ने फास्टरी छोड़ने और बन गई थी कर्नट थी हायस ड्वासिंग फिल्मों में से, प्रशान ने फिट रखी केजिव कुलार बोल्ड माइंड्स फिल्म, इस पे मुख्या मूमे का निबाई थी यश ने और फिल्म ने क्या कमाल करती, केसम हम जानते ही, केजिव को दो पार्ट्स में रिलीस किया ग सलार की शूटिंग हुई शुरू 2 दिसामबर 2020 को और फिल्म का पोस्टर भी रिलीस कर दिया गए, फिल्म तो प्रिड्यूस किया जाएगा हम बले फिल्म स्कॉड, सलार में मोख्यभू में कने भाएंगे प्रभास, पृत्वी राज सूकुमरन, शूति हसन और जगापती सलार की कहान लेके गई है प्रशाद नील द्वार, और फिल्म का प्रेड्यूस किया है भीजे किरगणू, सलार का ओवरॉल बजट तक 200 करो, बता दे, सलार 2023 में रिलीस होगी और फिल्मों की बाकी बशाओं में रिलीस किया जाएगा, जैसे मल्यालम, तमिल, करन, हिंदी औ प्रशाद नील ने टीजर का काम पूरा कर लिया है और इसे जल्द ही रिलीस किया जाएगा, प्रशांत टीजर लॉंच करने में कोई देरी नहीं चाहते हैं क्योंकि उनका मोटे फिल्म के आसपास प्रचार को बनाये रखना है, ऐसा इसलिए है क्योंकि फिल्म को लेकर पहले ही आसमान चोने वाली खबरे बहार आ रही है और KGF अबी में फिल्म को दर्शकों तक पहुंच वाने के लिए कड़ी मेनत की, हाला कि फिल्म के इर्जेफ चाप्टर टू के कैंसल होने के कारण सलार की शूटिंग भी रुख गई थी, महामारी के कारण फिल्म की रिलीस को अगले साल के लिए ठकेलना पड़ा, प्रबास के फ के जेफ चैप्टर टू जैसा मास्टरपीस बनाया है और प्रशांद ने दो फिल्में के जेफ चैप्टर One और के जेफ चैप्टर टू को डिरेट किया है, प्रबास अपनी हर भुमिका में अपना बैस देने के लिए जाने जाते हैं, और प्रबास को उमीद है कि प्रशा लुक्स और अट्रेक्टिव फस्नालिटी के लिए जाने चाते हैं लेकिन हाली में उनके उफ स्क्रीन लुक्स में उनके फैंस को भी कन्फ्यूस कर दिया कई मशूर अस्तियों के लिए यह प्रभास जो हाल ही में अधिपुरुष की शूटिंग कर रहे हैं अभी नीता जहां भी जाते हैं अपने सिर के चारों और एक स्काफ पहने हुए देखी गए प्रशांसक सलार में उनके लुक को लेकर चिंतित हैं क्योंकि वही फिल्म है जिसके आगे शूटिंग करने वाले ह पश्ट किया है कि वह पर्सनल रूप से फिल्म के लिए प्रभास के नए रूप की देखभाग कर रहे हैं यह नहीं भूलना चाहिए कि उनके पिछली रिलीज रादे शाम में अभी नीता की स्टाइल और लुक्स को सोशल मीडिया पर भारी ट्रोल किया गया था और प्रश चांत नील द्वारा और फिल्म को प्रोडियूस किया है विजय कि रंगदूर ने और अगर बात करें फिल्म के बजट की तो फिल्म का ओवरॉल बजट है 200 करोर यह फिल्म हमें 2023 के एंड तक देखने मिल जाएगी और आज के लिए बस इतना ही अब मैं लेती हूं आप सभी इसे इजाज़त भी होब कि आपको यह वीडियो पसंदाया होगा क्या सलार में जगपती और प्रभास बनेंगे दुश्मन कितना होगा सलार फिल्म का बजट आखिर कौन है यह जगपती बाबू हलो फ्रेंड वेल्कम बाक टियोर पेवरेटी डिप चैनल जिसमें हम बात करेंगे कि क्या जगपती बाबू और प्रभास की जोड़ी लॉट रही है सब फ्रेंड इसका जवाब जाने के लिए बने रही है वीडियो के एंतर तलार फिल्म की आहट तो हमने सुन ही ली है अरे भाई प्रभास फिर जो लॉट रहे हैं एक धमागेदार कमबाक के साथ अब प्रभास हमें फिर एक बार दिखेंगे आक्शन करते हुए सुबर्स्टार प्रभास अभी नीच चली यू फिल्स सालार का टीजर अगले महीने रिलीज होने की पूरी संभावना है रेपोट्स के मुताबिक जुलाई के दूसरे हक्ते में टीजर रिली इसका प्रडाक्शन विजे किरांगदुर ने अपने होम बेल फिल्मों के तहत किया है फिल्म को एक साथ कंड़ और चलीग्यू में शूच किया गया है जिसे तामिल मल्या आलम और हिंदी में जब किया जाएगा फिल्में जगपती बाबु राजमनार नामकिक महत्वपू और भूमिगा निभा रहे हैं बात करें आगे जगपती बाबु के बारे में तो वह एक भारतिय अभिनेता हैं जो मुख्यरूप से चलीग्यू सिरा में अपने काम करने के लिए जाने जाते हैं वह कुछ तामिलकर नडर्मलयालव फिल्म में भी दिखाई दिये हैं 33 साल के करियर में बाबु ने 170 फीचर फिल्मों में काम किया है और उन्हें चार फिल्म फियर और सत्य राजनंदी अवार्द्स अम मिल चुके हैं वैसे के जीएफ चैप्टर वान और के जीएफ चैप्टर टू के डिरेक्टर की और से सलार नाम की एक और बिगर दिन लाइफ फिल है टीम सलार ने फिल्म का एक दिल्चास्प नया पोस्टर जारी किया है पोस्टर ने जगपती बाबु को राजा मनार के खरल में दिखाया गया है ऐसा एक किरदार जो फिल्म में सबसे महत्वपूर्ण भूमिकाओं में से एक निभाने को जा रहा है फिल्म का नया शूट तो पूरा हो चुका है अब बज़े हिस्से को फरवरी 2022 तक खतम किया जाना चाहिए इस साल के अन तक एक नई रिलीस की तारीक दिये जाने की उमीद हम रख रखते हैं पोस्टर के बारे में बात करते हुए प्रड्यूजर विजे की रंगदुर ने कहा हम सलार की दुनिया के सामने पेश करने के लिए और इंतजार नहीं कर सकते सलार के नई पोस्टर प्रोजेक्ट करने के पीछे कब विचार अधिक इंटरस्ट पैदा करना है अभी हम केवल इ सामने आएंगे फिल्म को एक नया भारतिय फिल्म के रूप में बनाया जा रहा है जिसे यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इससे पहले भी हम सभी बाशाओं में इसे रिलीस करेंगे अब हम इस फिल्म के बारे में अधिक अपडेट की प्रदीक्शन नहीं कर सकते सकते हैं नहीं बताएं अपको वीडियो अच्छा लगा होगा क्या प्रशान तोड़िंगे अपना ही रिकॉर्ड क्या सलार तोड़ी की की जीएफ कर रिकॉर्ड नमस्कार दर्शकों मैं हूँ आपके साथ कर निकलिंग बल और आप देख रहे हैं बाहु बली को कोई नाज जने ऐस अब हो सकता है बॉलिवड को एक ही चक्के में हिलाच उडाला था प्रभास नमून के बाहु बली अंदाज प्रभास ने अलग ही लेवल की उचाहिदी साथ फिल्म इंडस्ट्री जैसे की हम जानते ही हैं बाहु बली की सक्सस की वज़े से बॉलिवड स्टार्स को कि बाहु बली यानि की बरभास बाहु बली के बाद भी रुखे नहीं उन्हें दो बड़ी फिल्मी जैसे की साहू और आदेश्याहू बात करेगार साहू की साहू एक एक्ष्ट सस्पेंस फिल्म थी और वहीं दूसरे दर्फ रादेश्याह में क्रोमांटिक मोवी है एक तो सलार के बात करें सालार को डिरेक करें के कीजिए हो डिरेक्टर प्रशान्त मीन प्रशान्त य가요 इन दिरेक्टर और स्किर्रवीटर है यिस तिर are similar film industry से जोड़ा प्रशान्त की खरक्रिया कडेशन फोर से करें नंपे उग्रम से किया प्रशान की लाइफ का तर्रिंग पॉइंट बनी उनकी सूपर डूपर हिट फिल्म KGF KGF आज तक की सुबसी बड़ी हाइस ब्रॉसिंग करनर फिल्म है जिसमें टाइटल हासिल कर चुका है बात करें तो प्रशान के लाइफ के बारे में तो प्रशान का पूरा नाम है प्रशान नील कांथपूर प्रशान का जंग 4 जून 1980 में हुआ था जब प्रशान से एक इंटर्वियों में पूछे गया कि उनकी फिल्म इंडर्स्ट्री में कदम कैसे रखा तब उन्हें कहा कि वो सिर्फ पैसों के लिए फिल्म इंडर्स्ट्री में काम करने के लिए देया लिए फिर वक्त के साथ उनका इंटर्स फिल्मों की तरफ ये बढ़ता चला गया प्रशान देमी जिन्गी की कई उतार चड़ाव भी देखे हैं और उन्होंने कई बार ये फिल्म इंडर्स्ट्री छोड़ने का भी वैसला किया लेकिन खुदा ने चमतकार किया और उनकी जोली में आ गई उग्रम जो बॉक्स ओफिस पर हिट साबिक हुई और बन गई थी करनट थी हाइस ड्वासिंग फिल्मों में से है प्रशान ने फिट रखी केजिव को लार गोल्ड माइंड फील्ड जिसमें मुख्यबूमे का निबाई दी यश ने और फिल्म ने किया कमाल करते ये सम्हम चानते ही हैं केजिव को दो पार्ट्स में रिलीस किया गया तो और मुख्यबूमे का निबाएंगे प्रभास, प्रित्वी राज सुकुमरन, शूति हसन और जगापती बाबू सल्लार की खान लेके गई है प्रशान नील द्वारा और फिल्म का प्रेड्यूस किया गया है विजे किरगन डूने सल्लार का ओवरॉल बजट टू हंड़ करो बत अच्छान ने और कितने शेरगी होगी एंट्री के देखना काफी दिल्चस्ट होगा तो क्या आप है एक्साइट प्रभास के ब्यू स्ट्राइल देखने की विए क्या सीन्स होंगे पहले से काफी लार्ज कहा हो रही है इन सीन्स की शूटिंग आज कल कहा भीजी है प्रभास जानने हैं इन सभी सवाना की जवाद तो वीडियो के अंतक बने रही है हमारे साथ मैं हूँ आपके उसकंदों सन्मिता पाठक और स्वागत करती हूँ आपको वालिवेट स्टूडियो की फिल्मी दुनिया में ता यह शुरू करते हैं आज का यह मज़दार वीडियो तरस्तों बावबली स्टार प्रभास इंदेनों अपकमिंग फिल्म सालार को लेकर काफी चर्चा में है यह एक एक्शन और ड्रामा से भरपूर फिल्म होने वाली ह आपको बता दें कि अविनेता प्रभास की आने वाली फिल्म सालार में एक्शन से भरफूर इंटर्वेल भी होगा फियेकर की स्क्रीन को जार्लिंग के जैंस के लिए सजाना शुरू कर देया है और यह इंटर्वर वारे सीन्स ऐसे होंगे जो दर्शुकों के रॉंग दे खड़े करने पर मजबूर कर देंगा आपको बता दें कि इस सीन्स इसकदर तकालिशान होंगे कि पिछले कुछ सालों के मताबिक यह सबसे बेस्ट सीन्स माने जा रहे हैं जो लोग सेट्स पर मौझूद रहे कर इन्हें देख रहे हैं उनका भी मानना है कि फिल्म बाहु पर शूट होने वाली है इसलिए माने जा रही है क्योंकि इसमें मास एलिमेंट होंगे और ये एक वॉयलेंट आजमी के इर्द गिर्भून की नजर आएगी इस फिल्म में शुटी हसंद्री जोन में होंगी जिनकी जोड़ी प्रभाद के साथ पहली बार देखने वाली है जगपती बाबू भी एक एहम रोल में होंगे बात अगर प्रभाद के बाखी प्रजेक्ट की गई जाए तो इस समय वो काफी विजी स्ट्रीव से गुजर रहे हैं सालार के लावा उनकी एक और फिल्म रादे शाम काफी चर्चा में है जिसमें इनके साथ नजर आएंगी पूजा हेक्डे ये एक रुबैंटिक कहानी होगी जिसका फैंस को काफी इंतुजार है प्रभाद ये फिल्म संक्तरांती के आसपास रिवी होगी जबकि सालार भी परवरी के महीने तक रुगली उस्टी जानी है इसके अलावा प्रभाद पॉलिवुड में स्टैवली खा अंकारी के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ और देखते रहे हमारी आने वाली वीडियो आपको आज की वीडियो के लिए गायल शेर की सांसे उसकी तहार सेगी ज्यादा भ्यानक होगी इसवार नाकाम्यावी को खले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता किस से दस पतम आगे है प्रभास? सलार में ख्यान आखर रहे है प्रशानत में? रश्वीकान से कोई प्रभास की दुल्ला का क्या है राज? दोस्तो एक बात तो पक्की है बाहुबली स्टार प्रभास अब बाहुबली ब्रांड से भी पर एक ब्रांड है और पिर आज जस तरह की प्रोजेक्ट वो चूज कर रहे हैं उस हिसाफ से उनके लिए फ्रांस की दिवान की देखने लायक है अब उनके वाले 25 यह जा रहा है ले कहने सीवेच यह ख़बर सुनने आ रही है उनकी अचीवमेंट की चलते उनकी साधी स्टार्स उस चलंगर सा महसूबली रहे हैं आप देखें प्रभास से कहले बहुत से सांथी बोल्यूद मेंसे लेने की कोशिश है लेकिन यह कहना गलत नहीं होगा कि श उसके बाद से लेकर अभी तक की बॉल्यूद के बड़ी प्रड्यूजर्स उन्हें अच्छा खासा लानश दे रही है उनके आने वाली कुम हादी पुरुश और सलार उन्हीं में से एक है यह बाद यहीं तक नहीं कि खावर है कि अपनी सीरीज भी उन्हीं अपनी एक अब इसका नतीचा यह है कि स्टाउट में कुछ बड़े-बड़े स्टार्स जो बॉल्यूद में ऐसा मुकाम बनाना चाहते हैं आज कल गायराक्टर्स और प्रद्यूजर्स के साथ मिलकर ग्रांड लॉंच की प्लानिंग करे रहे हैं हम तो यही कहेंगे कि ऐसी चीज़े प्लान नहीं कीछा सकती और यह अपने आप ही होती है हाला कि उससे पहले कि यह स्टार्स अपनी अपनी जगह बनाने के लिए एक स्टेप आगी लेकर प्रभास अपनी उनसे दस कदम आगे हैं जिसले वो आस देशखर में अपने कदम चमाने हैं वहीं बाद उनके आने वाली मूवी स्टलार की गए तो प्रशांत में दुवालन नितेशट इस मूवी में प्रभास की शाल शुवी हज़न दियो है ये एक आक्शन प्रमांटिक मूवी है आपको बटा दे कि मूवी में कई नई टेखनोलोजी तस्टवाल किया चाएगा जो आज तक किसी भी हिंदी मूवी में यूज नहीं की गई है इस टेखनोलोजी को इंडिया में लाने के लिए ने देशट ने काफी मोटी रखम खर्शती है जिसका नदीर रहा मूवी आने को बात आपको पता चाथी जाएगा घायल शेर की सासें उसकी तहार से भी ज्यादा भयान को इस वर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता जेट पूरी कस्वन के वेगोस का क्या कहना है क्या इस फुल्ब की शूदिंग खत्म हो चुकी है इस फुल्म का नाम सलार होने की क्या वज़ा है आज हम बात करने वाले हैं प्रभास की अपकमिंग फिल्म सलार के जुड़ी कुछ इंट्रेस्टिंग बाते जल्री आने वाली है साउथ इंडिन फिल्म इंडस्ट्री में जबर्दस्ट फिल्मों का तूफान के जेफ चाप्टी टू में तो पहले से ही साउथ इंडिन फिल्म इंडस्ट्री में तहल का मचा कर रखा है और उसके बाद यह अलूर्जिंग की अपकमी फिल्म पुष्ट और प्रभास की आने वाली पिक्चर सलार भी लाइन अपना नमबर लगाए खड़ी है 14 अप्रील 2022 को रिलीज होने वाल ये आक्शन थ्रिडर फिल्म जो सलार प्रशांट नील द्वारा लिखी और डारिस की जा रही है इस फिल्म के प्रडूसर विजय के रगुंदूर होंगे और सलार को होमबेग प्रविन प्रडॉक्शन के द्वारा रोलीज किया जाएगा फिल्म के लीड आक्शर प्रभास है पूरी तरह तयार अपनी फाडू परफॉर्मेंट देने के लिए सलार की शूटिंग 2021 के शुरू आट में ही शुरू हो चुकी है सलार को लॉंच करने के ऐफिशन अनाउंस्मेंट 16 जानुरी 2021 को की गई थी और उसके कुछ दिनों बार इस फिल्म के कास्ट इन प्यू के साथ विएद एक्साइटमेंट के साथ 29 जन्दर 2021 को सलार की प्रिंस्पल फोटोग्रफी शुरू ही थी ऐसा कहा जारा है कि इस साल के अन तक सलार की शूटिंग खत्म हो जाएगी और इस फिल्म की प्रड़क्शन को राप अप कर दिया जाएगा और अग्ले साल इस फिल्म प्रिंस्पल फिल्म को फोटे गए बॉन की तरह धमाका मताएगी सलार के मेकर्स हैं पूरी तरह से तयार इस फिल्म को जल से जल बड़े परड़े पर उनीज करने के लिए कन्न और तेलगू लांगविज के साथ इस फिल्म को शूट किया जा रहा है दिसेंबर 2021 तक इस फिल्म की शूटिंग को खत्म करके फिल्म के मेकर्स अगले साल सलार की रिलीज के साथ आने वाले है चौद अप्री 2022 को थीटर्स में देखने को मिलेगी प्रभास स्टारर ये आक्शन त्रिटर फिल्म जो प्रभास के फैंट को फिर एक बारुन का दिवाना बना देगी सलार एक उर्दू शब्ड है जिसका मतलब हो क्या प्रभास का नाम सलार रखा गया है क्योंकि प्रभास के वारा एक नेतरुत्व करता हुआ इंसान कैसा होना चाहिए वो इस फिल्म में दिखाया जाएगा सलार की कहानी और प्रभास की इंफाक्टों किर्दार के बारे में जानकारी हासल करने के लिए अगली वीडियो जरूर देखें तो आज की वीडियो में फिलाल बस इतना ही और हम फिर मिलेंगे आपके पास एक नई मूवी से जोड़ी कि इंट्रेस्टिन खबर को लेकर कि इसवार नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्ति नहीं पाता कि फिल्म जोती का दिखेंगी क्या होने वाला है फिल्म में श्रूती हसन का किरदार क्या सलार एक रिमेक फिल्म होगी नमश्कार बॉलिग्रेट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत आज हम आपको बताने जा रहे हैं सलार मूवी से रिलेटेड कुछ इंट प्रशान नील के डिरेक्शन में बनने वाली सलार फिल्म भी लाइन में आ चुकी है जी हां आने वाली सलार फिल्म से प्रभास सेलेगू सिनेमा में अपना डेब्यू करने जा रहे हैं जब से फिल्म सलार से प्रभास का जबर्दस लुक सामने आया है तब से दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए और भी ज्यादा excitement देखी गई है फिल्म में पहली बार प्रभास और शूती हसन की जोड़ी को बड़े पर देखा जाएगा और इस फिल्म में शूती हसन एक जोर्नलिस्ट का किरदार निभाते हुए नजर आ सकती है पर अभी तक इस पर कुछ ऑफिशल अपडेट अभी तक सामने नहीं आई है इस फिल्म से एक और अदाकारा का नाम जुड़ रहा है और वो है साल 1997 में बॉलिवुड के फिल्म डोली सजा के रखना से डेब्यू करने वाली एक्ट्रेस जोतीका का जो आने वाली फिल्म में प्रभास की बेहन का रोल करते हुए नजर आ सकती है जोतीका तमिल तेलगू हिंदी इंड़स्ट्री में काम कर चुकी है और अपना अच्छा खासा नाम भी बना चुकी है उनहेवाली टेगौर, खुशी, मौजी जैसी फिल्मों में देखा गया है सलार में उनका रोल होगा या नहीं वो इस फिल्म का हिस्सा होती भी है या फिर नहीं इसकी Confirmation Maker ज्वारा भी तक नहीं की गई है तो देखते हैं कि जोतिका इस फिल्म का हिस्सा होती है या फिर नहीं बात फिल्म सलार की कहानी की करें तो कुछ समय पहले खबरे काफी तेजी से बढ़ रही थी कि आने वाली फिल्म 2014 में आई कंणर फिल्म उग्रम का रीमेक होने वाली है और सबसे मज़े की बात तो ये है कि उग्रम फिल्म भी प्रशान नील के निर्देशन में बनी फिल्म थी और इस फिल्म से उन्होंने अपना जैब्यू किया था पर इस बात से सलार फिल्म के जारेक्टर प्रशान नील ने साफ मना कर दिया है उनका कहना है कि सालार फिल्म के कहानी एकदम नहीं है और जो सिर्फ गायल शेर की सांसें उसकी ताहर से भी ज्यादा भ्याना कोईगी उसवर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता कैसा इतिहास रच्णी जा रही है प्रशान थे किस टेक्नलोजी को लेकर चर्चा में आए प्रशान इस टेक्नलोजी और क्रिस्टोफर नोलान का क्या है कनेक्शन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सलार के बारे में प्रभास टार ये मूवी फिलहार प्रोडक्शन से गुजर रही है अब चूंकि इस मूवी को केजियर के करता धरता प्रशान नीज बना रही है तो मूवी को लेकर एक्सपेक्टेशन और भी ज्यादा उची है पर अब निर्देशत अपने इस प्रोजेक्ट को और भी ज्यादा धाना में खौर यादगार बनाना चादी है अब अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसा हो कहते करने वाले हैं उसके लिए तो आपको हमारे साथ वीडियो के एंड तक दरूर जुड़ना होगा दरशल यू तो प्रेशान को मूवी में कुछ एक्स्ट्राओरिनरी करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि पहले ही मूवी अच्छी खासी पॉपुरारिटी हासल कर चुकी है लेकिन लेकिन सिर्फी एक्साइ फर्स लगाती में फ्रेशान अपनी आउच्छन त्रिलर मूवी में हॉलिवूद तेक्नोलजी यूज करने वाले है इस technology के बारे में खास बात ये है कि ये foreign technology पहले बार कि भी Indian movie के लिए use कीच रहे ही जी हाँ, इसका मतलब ये है कि sound तो छोड़ी है, ये आज तक Bollywood में भी use नहीं की गई थी इस technology का नाम dark centric theme technology है क्या आज चानते हैं कि ये आज तक Hollywood की बड़ी-बड़ी फिल्मों चैसे टैनिक, बात्मैक और मात्रिक्स में ही use की गई रहे खास बात ये है कि इस technology को Christopher Nolan ने popular बनाया था जिन्होंने अपनी कई फिल्मों में इसका दमाल किया लेकिन आज तक किसी Hindi movie में इसका यूज नहीं किया गया शायद इंडिया में इसे शुरू कैने के लिए प्रिशान का नाम ने लिखा था इसने वो इतिहार जरूर लिखने वाले है यह technology viewers को फिल्में देखने का एक बिलकुल ही अनग और खास अनुभव मैसूस करानी जाली है दोस्तों अगर आप इस technology के बारे में और इस ज्यादा डीटेल में कुछ जानना चाते हैं तो उसके लिए आपको हमारी अगली वीडियो का इंदिजार पहता होगा है प्रशांट नील द्वारा निदेशित इस मुवी में प्रभास के अलावा शुदी हसन भी लीड रोल में है जोद हमाकेदार आक्शन के साथ comeback कर देगी है यह मुवी अगली साथ एप्रिल में रिलीज होनी है हाला कि ख्याश को तालने के लिए स्कोस्पॉन भी किया चार सकता है आपको आज की यह वीडियो और इस नई टेक्नोलोजी के बारे में जान कर देगी है गायल जीर की सांसें उसकी तहार से की ज्यादा भ्याना को होगी इसवा नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं बाता भरे बुरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए हालात मुश्किल हो जाए और चीख चीख कर तुम से कहे कि तुम बुरी तरह हार चुके हो मगर चब तक तुम्हें अपने आप पर भरोसा है अब तक कोई भी कहीं भी और कभी भी तुम्हें हरा नहीं सकता लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्ग नहीं पड़ता क्या है सलार का बचल सलार की बार प्रभास की अद्दपिका के साथ नजर आने वाले हैं साउथ इंडन फिल्मों की फैन्स को क्यों कहा जाता है क्रिजी वक्त के बारे में हमने बहुत कुछ सुना है जैसे की वक्त से पहले कभी कुछ नहीं होता वक्त-वक्त की बात है वगरा-वगरा लेकिन अब वक्त आ गया है जुसका हम सब बेसबरी से दजर कर रहे थे याने कि कुछ ही दुनों में प्रभास की फिल्म सालार की शूटिंग कम्प्लीट होने वाल है हम कम्प्लीट होने के बाद रुलीज होने तक हर दिन नई नई खबरे बनेंगी या यू कहें बनाई जाएंगी लेकिन उन सारी खबरों को आपके सामने हम पेश करते रहेंगे ऐसी कुछ खबरों को आज हम बताएंगे इस वीडियो में हेलो फ्रेंड्स मैं हूशूती और आप सब का बॉलेगराद स्टूडियोस के इस वीडियो में स्वागत करती हूँ वो कहावा तो आपने सुनी होगी हाथ कंगन को आरसी किया जी हाँ यही कुछ कहा हुआ है इस फिल्म के साथ मेकर चाहे कितना भी ना कहे यहां कहे आने वाली फिल्म 200 करोड की लागात में बन रही है इसका पता पूरे हिंदुस्तान को लग चुका है फिल्म के पूस्टर लोकेशन, स्टार कास्ट, मार्केटिंग, पबिसिटी सब को ध्यान में रखते हुए यह फिल्म बिग बजट ना हुई तो आश्चर होगा अब जब आप इंदुस्तान के आने वाले सबसी महंगी फिल्म में काम करने वाले हो तो आपको तो बागी इंडस्ट्री से भी ओफर आना शुरू हो जाती है पिछले दिनों सुनने में आया है प्रभास और दिपिका पारुकों ने एक साथ किसी फिल्म में दिखाई दे सकते हैं अब इसी बात का कन्फरमेशन अभी तक किसी ने भी नई दिया है वैसे ये बात तो सलार के लिए अच्छी है किसी और की पबिस्टी, मार्केटिंग और जूटी अववाओं का फाइदा सलार को हो सकता है यानि बेगानी शारी में अब दिल्ला दिवाना वैसे कई फैंस किसी की खुबसूर्टी के दिवाने होते हैं किसी के काम के दिवाने होते हैं किसी के स्टाइल के दिवाने होते हैं लेकिन साउथ इंडन फिल्मों के फैंस सिर्फ दिवाने होते हैं फिर चाहे फिल्म रिली लोंके पहले हो फिल्म की पोस्टर का दूद से भी शेक करना हो या दस-दस घटे फुम की टिकट के लिए लाइन में खड़े रहना और ये सब साउथ इंडन फिल्मों की ओडियंस में बहुत ज्यादा होते हैं इतने ज्यादा कि प्रभास सलु और जुन्जजनी कांत कमल हसन मामुटी और मुहनला दसे कलाकारों के फैंस तो सारी हांदे पार कर देते हैं और वैसे भी हद में रह कर किसी से प्यार नहीं किया जाता दो फल मीठा यानी सलार होता है देखना दिल्चस्प होगा कि क्या सलार का इंतजार करना सही था या नहीं फिल्हाल मुझे दीजिए जाज़त आप से फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के सार्थ तब तक के लिए खुश रही हमारे चैनल को सब् या ने थे पैसो से दिलीट कोई पर या सेथ पर किसी आखने ने लिखाए हैं लखरे आखर है कौन ये स्था अगर आपी इन सवालों की चबाब चानल तो इस वीडियो को एं तक हमारे साथ बने रहिए दोस्तो पैन इंडियस्ता प्रभास किसी इंट्रोडक्शन के मौतार्फ नहीं है इस समय उनके पास कई बड़े-बड़े प्रोजेक्ट दिन में से आजकल गूज सलार और अदी पुरुष को लेकर सबसे ज्यादा आवित इन प्रवों की शूदिंग के अलावा प्रवास चल भी अपने अखले प्रोजेक्ट का कांग शुरू करेंगे और इस प्रोजेक्ट का नाम पिल्हाल के रखा गया है ना गर्षमिंद्र से मिर्देशित द्वार मिर्देशित इस मुवी में उनके स्काद अमता प्रवास प्रवास के बाद कांगी प्रवास की शुरूर पर आजाए उनके आने माले प्रोजेक्ट की और उनके शेदूरू लेकिन इस पीचे इपाद जिसने सब को हैरान किया प्रवास की पीस उससे पहले आपको बता दे कि सलार अरागी पुरुष्क समय अभी तक की अपनी मुवी के लिए प्रवास अश्ती करोड रुपय की तीन कि या करते थे जो अपने आप में वावी ज्यादा है लेकिन अब उनों ने इसे और भी ज्यादा बढ़ा दिया है हाँ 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 है कि बावुबरी ने अपनी पीस अश्ती से तीना सौ करोड रुपय कर दी है जिसका मतलब ये है कि प्रवास के और उसके बाद आने वाली प्रवास के लिए रखम की मांग करेंगे क्या आप जानते हैं कि ऐसा होते ही प्रवास साउस्पिल्स अंडासी में रख्रिकान की बाद हाईस पेड आक्टर बन जाएंगे प्रवास एक साल में आमत और पर तीन चार्टर में लेकर आते हैं जिससे वो जल्दी और भी वरिस्टार बन जाएंगे हाला की देखने वाली बात गे होगी कि कितने मुवी मेकर्स उनकी इत्मान पूरी करपा दे हैं क्या प्रवास मेकर्स को अपनी बात मनवा पाएंगे या वापस से उनकी कायल जीर की सांसे उसकी तहार से की ज्यादा भ्यानक होगी किसे नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्टी नहीं पाता बढ़े बुरी दुनिया तुमारे खिलाफ हो जाए हालात मुश्किल नहुचाए और चीख चीख कर तुम से कहें कि तुम बुरी तरह हार चुके क्या सालार में च्राइगा मिस इंडिया का जादू? क्या सालार से हट गया है शुती का रोल? किसे कास्ट किया गया है प्रशान नील द्वारा? जानने हैं इन सवी सवालों के जब आप तो वीडियो के अंतक बने रहे हमारे साथ मैं हूँ आपके वसकंदा उससान में ताप आचा कर सागत करती हूँ आपको बॉलिक रेट स्ट्योडियोस की फिल्म ही दुनिया में ताइए शिरू करते हैं असका ये मज़़दार वीडियो दोस्तों यांग रेबल स्टार प्रभास इंदोरों केजी एफ के करता धरता प्रशाद नील की आने वाली फिल्म सालार में हाई ओर्टेज एक्षिन की तैयारी में लगे हुए हैं फिल्म की शूटिंग आज कल हैजरबाद में तेजगती से चल रही है जबकि प्रभास खुद भी सालार और आदे पुरुष के सेट के बीच चुदल बंदी कर रहे हैं सालार की शूटिंग इस साल के अन से पहले पूरी होने की उमीद है आपको बता दें कि इस साल फिल्म में शूती हसन भी लीड रोल में नजर आएंगी हाला की ताजा ख़बर तो ये है कि फिल्म में एक और लीड एक्टरिस भी होने वाली है और मेकर्स पुसी की तलाश में है लेकिन अब लगता है कि उनके तलाश एक एक्टरोस पर आकर रुख चुकी है दरसल मेकर्स ने फिल्म के लिए मिनाक्षी चौधरी को फाइनल किया है मिनाक्षी 2018 में मिस इंडिया होल्डर रह चुकी है और वो दीरे दीरे तेलगों सीनिमा में भी बिजी होती जा रही है फिल्म के निर्देश और प्रशान नील ने इस रोल के लिए मिनाक्षी को यूज़ किया है और उमीद है कि फिल्म के अगले शिड्यूल से ही वो यूनिट के साथ शूटिंग करती दिखेंगी H.E.F. 2 जिसे 2022 तक टाल दिया गया है उसके बाद उमीर है कि सालार अब 2022 के अन तक तो रिलीस नहीं ही होने वाली है ये 2022 की शुरुआत में ही बेशक रिलीस हो सकती है मिनाक्षी चौधरी आजकल रमेश वर्मा की निर्दीशन में बन रेक्शन ड्रामा खिलाडी में एक्टर रवी तेजा के साथ स्क्रीन स्पेश शेर कर रही है और अब उन्हें प्रभास की फिल्म सालार में लिया गया है फिल्म सालार एक एक्शन त्विलर होने जा रही है और इसे केजेफ की प्रडियूसर विजय किरगांदूर प्रडियूस कर रहे है केजेफ चाप्टर बॉन की सफलता में प्रशान नील को तेलवू सिनवा के कुछ A-Listers का ध्यान आकरशित करने में मदद की है उन्होंने अगली निर्देशन वाली फिल्म के लिए जूनियर NTR को भी साइन किया है इसी बीच वो अपनी बहु प्रदिक्षित फिल्म KGF2 की रिलीस का भी इंतजार कर रहे है और इस फिल्म में लीड रोल में आपको बता ही है कि कौन है अक्टर यश जबकि इस सेकल में बॉलिवुद स्टार संचे तद्वी एक शक्ति शारी खलनायक और रवीने टंडन भी महत्वपूर भूमिका में दिखाई देगे सलार के लावा प्रवास बॉलिव अबिरेत्वी दिपिका बादिकोन के साथ नागशू इनके निर्देशन में बनी फिल्म प्रोजेक्ट के में दिखाई रेंगे उनके पास रादा कृष्ण कुमार की रादेश शाम भी है जिसमें पूजा हेगडे मुख्य भूमिका में हैं जो अगले साल सिनिमा घरों में दस्तक देगी फिल्म और स्टार्स के बारे में इसी कई और बातों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ आथ और देखते रहिए हमारी आने वादेश शाम से उसकी दाहार से भी ज्यादा भयाना कोईगी इस वर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता क्यों हो रही है मेकर्स को सलार के रूलीज की शिंता क्यों जोर पकड़ा है प्रभास की शादी की स्टेक्योलेशन शोतिहासन को क्यों पसंद है और OGD से ज्यादा थीर्ज्रिकल रूलीज ऐसा काम करो की नाम हो जाए या फिर ऐसा नाम कमाओ की सुनते ही काम हो जाए जी हाँ इस लाइन को अगर कोई जी रहा है तो वो है इंडिया के आज की सूपरस्टार प्रभास और उनकी आने वाली फिल्म है अब उनके आने वाली फिल्मों में ऐसा क्या खास है और इनके बारे में आज कल क्या क्या चरचाय हो रही है ये सब हम आपको बताएंगे इस वीडियो में मैं शुती बॉलिगराज स्टूडियोस के इस वीडियो में आपका स्वागत करती है वो कहावद तो आपने सुनी होगी दूद का जला चाज भी फूप फूप कर पीता है कुछ ऐसा ही हाल है सलार फिल्म के मेकर्स का इस बात का पता चला कि सलार और केजी फ्टू बाक टुबाक शायद एखी हफते में यह शायद एखी दिन रिलीज हो सकती है तो पहले तो खुश होने वाले मेकर्स अब इस बात से ही परिशान होने लगे है क्योंकि इस से पहले ना सिर्फ बॉल ए उट बल की इंडिया में जहां भी फिल्म में बनती है वहां कि एक कड़ी सचाई रही है कि दो बिग बजट फिल्म में अगर एक साथ रिलीज हो तो नुकसान दोनों का होता है अब यही चिंता प्रेडियूसर विजय के रगंदूर और हूम बेल सुन्स को हो रही है अब इससे पहले इस प्रड़क्शन हाउस ने कई सारी हिट फिल्म में बनाई है लिकिन इस बार का महौल थोड़ा अलग है आपको क्या लगता है ऐसे समय में मेकर्स के लिए सही ऑप्शन क्या है आपकी उपीनिन हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए प्रभास की उम्र लगभग 41 साल है और कहा जा रहा है कि शायद अगले साल वज शादी कर सकते ही प्रभास बता दे ऐसी बातों पिछले 6 सालों में कई बार हो चुकी है जब से बाहु बली फिल्म रिलीज हुई है लेकिन प्रभास ने भी अपने ही स्टाइल में कभी शर्मी ने तो कभी बेबाक अंदास में इन बातों को खंडन भी किया अब देखते हैं आने वाली बिग बजट फिल्म के साथ वो कोई बिंग अनाउंच्मेंट करते हैं या नहीं खाली में एक इन टीवी के दोरान सलार आक्ट रिशूतिहासन ने कहा कि उन्हीं OTT प्लाटफॉर्म से जादा थीटर में फिल्म में देखना पसंद है लेकिन अपने इस बात को आगे ले जाते हैं वे वे कहती है कि अगर थीटर में फिल्म देखने के दौरान कोई डिस्टर्बिंस हो तो शायद सरस्य अच्छा ओप्शन घर में बैट कर मोबाईल या टीवी पर ही OTT प्लाटफॉर्म की जरीए तुन देखना है उनका कहना है कि जो experience थीटर में मिलता है उसकी तोलना आप किसी से नहीं कर सकते बात तो सही है 9 सितंबर कुन की और विशे से तुपती की फिल्म लाम बम रिलीज होने वारी है अब देखना दुल्चस्प होगा कि औरियंस इस फिल्म को पसंद करती है या वेल ट्राइ या बेर लग नेक्स टाइम कहके आगे बढ़ती है बिसे आज कल हर किसी को हिट फिल्म का इंतजार है उमीद करेंगे कि ये फिल्म हिट सावेत हो आज के लिए बस इतना ही आप से फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए खुश र के जौन अबराहम होने वारे हैं सलार का हिस्सा सलार में क्यों शूती हसन नजर आएंगी प्रभास के साथ रुमांस करते हुए सलार के बाद प्रभास और कौन कौन से फिल्मों की कर रही हैं तैयारी हलो दोस्तों नमश्कार सुआगद है अप सरीका बॉलिग्राइब स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ निश्का त्यारी प्रभास की आने वाली फिल्म सलार को लेकर फिल्म इंडास्टिय में काफी चर्चा हो रही है डिरेक्टर प्रभास नील और आक्टर प्रभास की जोड़ी अवश्य ही फिल्मी दुनिया में एक धमागा करने वाली है लेकिन दोस्तों इस फिल्म में प्रभास के साथ और भी कई किर्दार हैं जिस फिल्म की सकस्स का हिस्सा बन सकती है हाल ही में खबरे आ रही है कि बॉलिवुड आक्टर सूपरस्टार जॉन अबराहम को फिल्म की डिरेक्टर प्रशांत नील ने में विलन का किर्दार ने भाने का ओफर दिया है हालागि दोस्तों इस बारे में कोई कंफरमेशन ये पकी खबर नहीं आई है जॉन अबराहम अगर सलार में विलन के रूप में देखने को मिलेंगे तो प्रभास और जॉन का आपसी टकर देखने में मसाएगा ये टकर फिल्म में एक अलग तड़का डालने का काम भी करेंगी लेकिन दोस्तों ये खबर अभी पकी नहीं हुई है और जॉन अबराहम अबया अपनी आने वाली फिल्म अटाक के प्रमोशनल इविन्स को लेकर काफी जादा बिजी है अब जॉन हमें विलन के अफ्तार में सलार में देखने को मिलेंगे या नहीं ये तो पता चल ही जाएगा सलार के रोमांटिक आंगल की बात करें दोस्तों तो प्रभास के साथ शुरती हसन पहली बार सिल्व स्क्रीन पर नज़र आने वाली है दोस्तों पता दो कि प्रभास ने भी शुरती हसन के बोधे पर इंस्टेग्राम पर एक फोटो शेयर करते हुए हापी वादे विश किया था उन्हें और सलार की टीम में वेलकम किया था प्रभास ने ये भी लिखा था कि शुरती हसन के साथ काम करने के लिए वो काफ़ी एक्साइड़ है और ये एक्सपीरिंस उनके लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है सलार की दमाके के बाद प्रभास एक के बादे एक जबरदस मूवी लेकर आने के लिए तयार है तोस्तो प्रभास अपने फ Mode राद शाम की रिलीज होने के बाद सलार का धमाकत करेंगे और फिर अपनी कई सारी आनेवाले फिलमों की रेलिवेशन भीक करने वाले हैं इन सब के बाद प्रभास नाग श्मिन द्वारा डिरेक्ट की गई नई पिचर की शूटिंग के लिए तयार हैं जहां दिपेक अपद कौन फीमेल लीट में रोल में नज़र आने वाली है। जी हां दोस्तों प्रभास ने अपनी फिल्म आधी परिष्ट्य अनास्मिन भी कर दी है जो कि 11 अगस 2022 में ठीटर्स में रिलीज होने वाली है। त्रीडी पिचर होगी जो कि ओमकार द्वारा डिरेक्ट की जाने वाली है और इस पिचर की मेजर सीन्स मुंबई में ही शूट के जाएंगे। तो जोस्तों आप हमें कॉमें से बताईएगा कि आप प्रभास की कौन सी मुवी के लिए सबसे जाते एक गायल जीर की सांसें उसकी तहार से की ज्यादा भयानक होगी है। तो सलार के बूस्टर में प्रभास का लोग कैसा जखाएंगे। गायल जीर की सांसें उसकी तहार से भी ज्यादा भयानक होगी है। जो नाकाम्याभी को कहले लगाना नहीं जानता, वो कभी तरक्की नहीं पाता। क्यों सलार एक मल्टी लिंग्वल फिल्म है। क्यों है शुती हसन के करियर की ये सबसे बड़ी फिल्म। बहुत ज्यादा मिलने वाली पब्लिस लीक या सलार का खेल खराब करेगी। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, दुश्मन उसे तो मैं खुदने पटनूगा। जी हाँ दोस्तों ये वाक ये सलार के बारे में शायद सच भी हो सकता है। अब ये कैसे, क्यों और कहां से आया, ये हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। अब तो ये तय हो गया है कि आने वाले साल भर में जो चार फिल्में सबसे ज्यादा चर्चा में रहेंगी वो होगी रादेशया, आर, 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 के जिफ्टो और सलार। कि सबसे बड़ी तीन बिग बजट फिल्में प्रभास की है और इन सारी बातों का एफेक्ट आपको सलार की पॉपुलारिटी पर होता दिखाई दे रहा होगा। जैसे छिफकली को खीच-खीच कर मगरमच बनाने वाली कहावत है, कुछ इसी तरह से सलार फिल्म की खबरे आती रहती हैं। डारेक्टर आज इस पार्टी में गए, प्रभास आज उस पार्टी में गए, शुती हसन आज उसके साथ दिखाए दी, ये फिल्म इस टेक्नोलोजी का इस्तमाल करे है, आज दोने ये कपड़े पहने थे और ना जाने क्या-क्या, लेकिन experience लोग कहे गए, खाने को ज्याद मत पका ओवर, ना वो जल जाएगा, अभी फिल्म से तिनी ज्यादा expectation हो गई है, कि एक छोटी सी गलती जो शायद अन्य फिल्मों के मामले में, माफ भी हो जाए, इस फिल्म को नुकसान पहुचा सकती है, वैसे ये फिल्म किसी का फाइदा करा रही है, और वॉक और कोई न इंगोल फिल्म है, इसलिए ये पूरी तरह से हिंदुस्तान ने प्रदर्शित होने वाली बिग बचट फिल्म है, शुती चाहेंगे कि ये उनके जिंदगी की सबसे बड़ी फिल्म साबित हो, शुती ने बॉलिवड फिल्मों में भी काम किया है, लेकिन कुछ गिनी चुन अब ऐसी बाते रोज होंगी, हर रोज अवाय, जोर पकड़ेंगी और रोज शांत भी होंगी, यही तो फिल्म इंडस्टी का कमाल है, काम करने वाले चुपके से काम कर जाते हैं और बागी लोगों के लिए रह जाती हैं तो सिर्फ बाते, ऐसी ही और मज़ेदार बात ही कर ये अगले वीडियो में एक नाइट गायल शेर की सांसे, उसकी तखाड से भी ज्यादा भयानक होगी क्या है सलार का मौजूदा स्टेटिस, कौन सी अफवाई सच साबित हुई और कौन सी जूट, फांस क्यू कर रहे हैं अपनी हदे पार सलार की इंतजार में, सारे सवालों की जवाब आपको मिलेंगे आज इस वीडियो में, और मैं हूँ आपके साथ अनुश्कातियाई और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ बॉलिग्राड स्टूडियो के खाष पेसकश में, तो दोस्तो आए दन सलार फिम के बारे में कई अवाई कई सच्छी जूटी बाते फैलती हैं यह यू कहें फैलाई जाती हैं, अब इसे मार्केटिंग स्टार्टिजी कहें, या मुस् सारे प्रडाक्शन डिपार्टमेंट का काम चल रहा है, और शायद इसी वजह से कुछ खामिया, कुछ कमिया दिखाए दे तो रिशूट होने के चांसे बढ़ गए हैं, लेकिन यह बात तो पकी है कि यह फिल्म के कुछ समय पहले यह कुछ समय बाद रिलीज होगी, और इस अब और वो से देख लें तो उनसे मिले बिना नहीं रह सकता, अगर आप भी प्रभास के फैन हैं तो प्रभास की आने वाली फिल्म के बारे में जानकारी देने वाले इस वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा, अब दोस्तो जब बात हिंदोस्तान की सबसे बड़े सूपर स मुवी का तग्राव होना लेकिन बात दोनों के बीच में थी और कुछ अन्बन हूँ ही नहीं थी दोस्तों दूसरी और ये भी सामने आया कि प्रभास अपनी को स्टार के साथ कॉम्फटेबल नहीं है फिर चाहें रादे शाम की आक्ट्रिस पूजा हेग्रे हो ये शलार की आ करेक्टर प्ले करने वाली हैं इतने दिनों से इस बात पर चुपई साधे बैची दिव्या आखिरकार अपनी चुपई दोड़ दियो और कहा ये ऐसी कोई बात ही नहीं है ये सिफ कुछ लोगों की चलाई हुई है उन्होंने आकि ये कहा कि अगर वो कुछ नहीं लेकर आ है तो किसी और से पहले वो फुद ये बात ओडियंस को बताएंगी हाला कि दोस्तों उन्होंने ये भी कहा कि प्रभास के साथ अपना नाम जोड़ना ये अपने आप में एक बड़ी बात है तो दोस्तों अब आपको क्या लगता है ये कुछ और आप अपने राह में कॉमस म नहीं जा रहा है ऐसे में सलार जल्द से जल्द रूलीज हो यहीं उमीद है आज शुटर पर इंस्टेग्राम पर और कई सोशल मीडिया साइट पर प्रभास अधि प्रुष्णादे शाम सलार इन नामों के हाश्टाग देखने को मिल रहे हैं और उनकी संक्यत निजादा है कि बागी हाश्टाग डाउन हो जुके हैं अब दोस्तों वैसे किसी ने सही ही कहा है सब्र कफल मीठा होता है इसी बात के साथ हम आपसे लेते हैं विदा हम फिर गायल शेर की सांसें उसकी पहार से भी ज्यादा भ्यानत होई इसवार नाकाम्यावी को कहले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता क्या बिग बॉस ओटीटी की विनर दिव्या अगरवाल नजर आ सकती है सलार में यह आने वाली है प्रभास की सलार की खास बाते प्रभास और प्रशान नील का मिलन कुछ इसे प्रभास और प्रशान नील का मिलन कुछ इसी तरह का अच्य मस्तार देखने को मिल सकता है हमें परदे पर और अब इसे जूरी एक खबर सामने आ रही है पहले तो आपको बता दे कि प्रभास के साथ इस फिल्म में शुरूती हसन होने बाली है और अब पर आ रही है कि बिग बाउस ओजी जी की विनर देव्या अगरवाल भी इस फिल्म में हो सकती है अब यह खबरे ओफीशल अनॉस्मेंट नहीं हुई है लेकि दिव्या गवत जीती है एक अलगी तरह की वो लाइम लाइट एंज्डॉइ कर रही है हर जगा सुरुख्यों में बनी हुई है तो हो सकता है कि उनका डेब्यों जाड़ा है और डेब्यों होने जा रहा है किस्मत टोचिये कितनी अच्छी है कि सीधहाथ साउथ की सूपरसार प्रभात की तुपर डेट्ट प्रशाद मील ने डिटक करेंगे तो यह उनकी ने बहुती ही बहुती बहत एल मुपर होने वाला है बात आने वाला time बताएगा कि वह अगी होगी या नहीश सबाएब आपको बताएगा कि वह का मीनिंग है इस बारे मही प्रशान मी aint fact की सलार का मसला होता है commander in shape और commander बंदे heard में दर्जा लाएंगे इसको में प्रभाद साथ ही आपको बदा दें कि एक लुक भी शेयर किया गया था प्रभाद का जिसमें वह काफी ज्यादा हैंसम लग थी उनके हाथ में गम जी और बहुती ज्यादा स्टाइलिश वह लग रहे थे तो दोस्तों बहुत कुछ खास होने लडाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्ग नहीं पड़ता उस शेर से वो नफरत करते हैं उसका कुछ नहीं बिगाड सकते हैं इसलिए तया वया कि भाशन झाड़ते हैं अखिर कितनी बड़ी हिट होगी सलार क्या ये फिल्म प्रभास के हॉलिवुड के दरवाजी खोल देगी और फिल्म का इस वक्त क्या स्टेटिस है हलो दोस्तों अगर आप भी प्रभास की आने वाली फिल्म सलार का इंतजार करते करते ठक चुके हैं तो इस गीरे को देखिए और अपने ठकान दूर करिए बॉली ग्राद स्टूडियोज आपके लेकर आया है एक आने वारी फिल्म के बारे में फैस सारी जान का रिया आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ हमिश्का जागी खास तोर पर ठेयरेटिकल रिलीस के लिए बनी फिल्म सलार आप चर्चा में है और चर्चा इस बात की है कि क्या ये फिल्म अपने सोशल इफिक्स के जरीए हॉलिवड फिल्मों को टक कर दे पाएगी या नहीं ये बात तो हम पहले से ही जानते हैं कि प्रभास की फिल्में टेकनिकल प्रेसेंटेशन के मामले में सब से आगे है और खास तार पर सिलार क्योंकि इस फिल्म में डार्क स्ट्रीम टेकनलोजी इसकिमाल की जाएगी इस टेकनलोजी फॉलिवड में और खास तार पर डिरेक्टर क्रिस्टिफर नॉलन के फिल्मों में इसकिमाल की जाती है सालों पहले आई फिल्म, मैट्रिक्स और उनके अन्य पाच में भी ये टेक्नालोजी यूज़ हुई थी और दोस्तो बैटमेंट ट्रायालोजी को कौन भूल सकता है माना चाह रहा है कि DCT टेक्नालोजी यूज़ करने वाली सिलार पहली हिंदुस्तानी फिल्म होगी अब दोस्तो ओर्डिन्स इस पर किस तरा सर्याग करेंगे इसका अंदासतों लगाया नहीं जा सकता है लेकिन सबके लिए ये कुछ अलग एक्सपीडिन्स थाबित होगा बात करें प्रभास की तो वो अब पूरे एश्या में पॉपिलर हो चुके है उनकी फिल्मों का इंतजार सर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बलकि जापान, साउट कोरिया और इंडोनेशा जैसी कई देशों में प्रेस अब भी से किया जा रहा है हमने इससे पहले पिक कई फेमर्स सेचन सूपरस्टार को हॉलिवड में नाम कमाते हैं और फेमर्स दे होते हुई देखा है शायद ये फिल्म प्रभास की जिन्दिकी की वही फिल्म साबित हो सकती है जिससे उनके लिए हॉलिवड के दरवास भी खुल जाएंगे लेकिन दोस्तों ये देखना भी दिल्चस्प होगा कि क्या प्रभास हॉलिवड में काम करना चाहेंगे या नहीं इससे पहले कई इडियन सूपरस्टार को हॉलिवड से कई रोल हॉफर हुए हैं लेकिन दोस्तों उन्होंने हॉलिवड में काम करने से मना कर दिया बाद अगर दोस्तो सलार से जुड़ी उठने वाली अवाव की करें तो दोस्तो एक खबर ऐसी भी आई है कि बिग बॉस 15 की कंटेस्टन रहे चुटी दिव्या गरवाल को इस फिल्म में कास्ट किया गया है इस बाद से दिव्या के फान काफी खुशार मेसेज़स और वीडियोस के जहिए वो इस बाहरे में पोस्ट करते हैं लेकिन अभी तक मेकर्स के हवाले से कोई भी ओफिशल स्टेटमेंट रिलीज नहीं हुआ है और दोस्तो अभी यह सच है यह सिर्फ एक अफवा और अदरी अफवा है तो इस अफवा के पीछे का क्या रास्त और क्या कारण है यह तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा फिर्म की शूटिंग इस वक्त चल रही है हाला कि पिंडामिक सिचुएशन्स और अन्ने कारणों की वज़ा से शूटिंग में धिले होता रहा है लेकिन दोस्तो फिलाल फाइनल स्टेच पर पौन चुगी है फिर्म प्रृशान निल के निरदेशलक की बnal रही गरत दोस्तो एक बार आपने द्रो जीत LINak तो दोस्तो उसके बाद वॉक्स आफिस जीटना मुश्किल नहीं है झाल झाल क्या डबल रोल में नजर आएंगे प्रभास कुन स्टलार में कौन सी बॉलिवूड अभी नेत्रवी का दिलाया प्रभास पर क्यूं कर रही हैं शूती हसन अपने इंस्ट्रग्राइम अकाउंट पर अपने को स्टार को थैंक्स नमस्कार बॉलुक्रट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत आज हम आपको बताने जा रहे हैं सलार मूवी से रिलेटेट इस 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 इस्ट्रसिंग बाते बाहु बली से फेंप आने वाले साउस अक्टर प्रभास से मिला लिया अब केजियो फिल्म के डारेक्टर प्रशांस नील से हाथ जल्दी प्रिशान फ्ली की दिल्देशन में बनने वाली सलार फिल्म में लीज रोल में नजराएंगे प्रभास इस फिल्म में और डाक्षेट किरदार निभाते नजराएंगे वहीं बताया जा रहा है कि सलार फिल्म में मचने वाला है जबल धावाल क्यूकि आने वाली से Actionumb Lewis फिल्म में प्रभास एक नहीं बल्गी दो करदार करते नजराएंगे जहां उनका एक करदार तो मकानिक होने वाला है वहीं दूसरा करदार में प्रभास एक एजइड मैन के करदार में निभाते नजराएंगे और ऐसा वो किसी फिल्म में पहली बार करने जा रहे हैं अगर ये बाद सच निकरती है तो भाई फिर तो फिल्म देखने में और भी ज्यादा मजा आने वाला है हमारे दर्शकों को वही फिल्म में तो वेरी होट और चामिंग अक्ट्रेस शूती हसन भी प्रभास संग में लीड में नजराने वाली है और हाल ही में शूती हसन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक पोस जारी करते हुए प्रभास को कहा है ठैंक्स और इसके पीछे की वज़ा रही लंच बॉक्स जी हाँ वेडनस दे यानी 8 सप्टेंबर को प्रभास ने शूती हसन को एक खाने से भरा लंच बॉक्स पहुचवाया जिसमें बिर्यानी, डाल, राइस और कई तरह की सब्जिया थी जिसे देख आप सब के मुह में पानी आ जाएगा क्योंकि भाई नाम लेते समय हैं कि मैं तो खुद को रोपीनी पा रही हूँ अब इतने स्वादिस्ट भोजन मिलने पर को शुक्रिया तो करता है और ऐसे प्रभास पहली बार नहीं कर रहे हैं वो पहले भी कई बार शूती के लिए लंच बॉक्स भिजवा चुके हैं जहां एक तरफ प्रभास शूती को खाना भिजवा रहे हैं दूसरी और बॉलेवोड की एक और कुईन का दिल आ गया है हमारे प्रभास पर आप समझी गए होंगे हम किस की बात कर रहे हैं जी हां कंगना रंडा और की जिने हाल ही में रिलीज हुई फिल्फ थालाइवा के लिए काफी पसंद किया जा रहा है अपने लेटस इंट्रिव्यू में सवाल का जवाब देते हुए संदिना ने कहा है कि वो साउस सूपरस्कार प्रभास के साथ वापस के काम करना पतन करेंगी जिसके लिए वो डारेक्टर पूरी जगर्नाथ को कह चुकी है कि अगर प्रभास मेरे संद काम करने को तयार हो दुबारा तो जरूर बताएं जिनने नहीं पता है उन्हें मैं बता दू कि बॉलिवुड फिल्म अक्ट्रेस कंगना रनाथ इससे पहले 2009 में आई तूरी जगर्नाथ की फिल्म एक निरंजन में प्रभास संद काम कर चुकी है और दर्शकों ने इस फिल्म को भी कापी पसंद किया था तो देखना है कि जहां सक्धा का पूर और जल्द ही दीपिका संग दिखने वाले हैं प्रभास वहीं क्या एक बार फिर कंगना संग नजर आएंगे बाहु बली तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप रभास और कंगना की जोड़ी को स्पिर से देखना पसंद करेंगे बिस स्क्रीन पर और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करेंगे गायल खेर की सांसे उसकी तहार से भी ज्यादा भयानक होगी क्या है सलार का मतलग क्या फिल्म में प्रभास निभाते दिखेंगे विलन के राइट हैंड का किरदार कौन से फिल्म में जल्द ही आ रही है प्रभास की नमस्कार बॉली ट्वैट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत आज हम आपको बताने जा रहे हैं सलार मुवी से रुलेटिट कुछ इंटरस्टिंग बाते जैसे आम इंसान की जीवन में कई यादे अपनी अलग छाथ छोड़ जाती हैं वैसे ही फिल्मों में दिखाई किरदार भी आम लोगों के दिलों में अपनी एक अलग छाथ छोड़ जाते हैं जैसा 2015 में ISS राजा मॉली की फिल्म बाहु बली ने किया और तभी मैं भी प्रभास का जिक्र करने से पहले उनकी इस फिल्म का जिक्र कर देती हूँ पर एक कलाकार के लिए भला इस से अच्छा अप्रिसियेशन और क्या होगा बाहु वली फिल्मों के बाद जहां प्रभास का ग्राफ बढ़ता ही चला गया वहीं दूसरी और साहू से कही न कहीं उनकी एक्टिंग करियर पर थोड़ा नेगेटिव असर पढ़ता था पर फि प्रशान नील के निर्देशन में बने वाली सलार फिल्म में नजर आने वाले हैं प्रभास बात सलार फिल्म की करें तो पहले तो मैं आपको सलार का मतलब समझा देती हूँ दरसल सलार का मतलब होता है सेना पती सर्दार और प्रशान नील की भाशा में कहें तो राजा का र विलन नहीं पर विलन से कम भी नहीं ऐसा होने वाला है प्रभास का किरदार और सलार का असल मतलब भी तो टाइटल और डिरेक्टर के कहने से इतलग रहा है कि फिल्म में वो और प्रभास शायद विलन तो नहीं पर विलन से कम भी नहीं होने वाले हैं इस फिल्म में और शायद वो विलन के राइट हैंग का काम करते देखेंगे जो कुछ साल पहले 2005 में आई फिल्म अपहरन की याद दिला देगा जिसमें आजर देवगन की भूमिका का कुछ-कुछ असर आने वाला है सलार फिल्म के इन में प्रभास की किरदार को देख सकते हैं पर अभी इस पे कुछ भी ऑफिशिल कहा नहीं जा सकता है जब तक कोई साफ साफ ऑफिशिल अपडेट ना आ जाए तो देखते हैं क्या हमारा अनुमान फिल्म की कहारी के किरदार को लेकर सही साबित होता है या फिर प्रशान दिल ने कुछ और ही कॉंसेप्ट सोचा है प्रभास के किरदार के लिए तब तो के लिए आप हुए कमेंट बॉक्स में बताए कि आप प्रभास को अपहरन के अजे देवगन के किरदार में देखना पसंद करेंगे और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले जोती का दिखेंगी क्या होने वाला है फिल्म में श्रूती हसन का किरदार क्या सलार एक रिमेक फिल्म होगी नमस्कार बॉलिग्रेट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत आज हम आपको बताने जा रहे है सलार मुवी से रिलेटेड कुछ इंट्रस्टिंग बात है साथ सूपरस्टार प्रभास की आने वाले साल में लगातार कई फिल्में लाइन में लगी हुई है रिलीजिंग के लिए जिसमें राधेश्याम, अधिपुरुष और डारेक्टर प्रशान नील के नया डारेक्शन में बनने वाली सलार फिल्म भी लाइन में आ चुकी है जी हाँ आने वाली सलार फिल्म से प्रभास सेलेगू सिनेमा में अपना डेब्यू करने जा रहे है जब से फिल्म सलार से प्रभास का जबर्दस लुक सामने आया है तब से दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए और भी ज्यादा एकसाइटमेंट देखी गई है फिल्म में पहली बार प्रभास और शूती हसन की जोड़ी को बड़े परदे पर देखा जाएगा और इस फिल्म में शूती हसन एक जोर्नलिस्ट का किरदार निभाते हुए नजर आ सकती है पर अभी तक इस पर कुछ ऑफिशल अपडेट अभी तक सामने नहीं आई है इस फिल्म से एक और अदाकारा का नाम जुड़ रहा है और वो है साल 1997 में बॉलिवुड के फिल्म डोली सजा के रखना से डेब्यू करने वाली एक्ट्रेस जोतीका का जो अब आने वाली फिल्म में प्रभास की बेहन का रोल करते हुए नजर आ सकती है जोतीका तमिल तेलगू हिंदी इंड़स्ट्री में काम कर चुकी है और अपना अच्छा खासा नाम भी बना चुकी है उन्हें वाली टेगोर खुशी मौजी जैसी फिल्मों में देखा गया है सलार में उनका रोल होगा या नहीं वो इस फिल्म का हिस्सा होती भी है या फिर नहीं इसकी कनफरमेशन मेकर जवारा अभी तक नहीं की गई है तो देखते हैं कि जोतीका इस फिल्म का हिस्सा होती है या फिर नहीं बात फिल्म सलार की कहानी की करें तो कुछ समय पहले खबरे काफी तेजी से बढ़ रही थी कि आने वाली फिल्म 2014 में आई कंणर फिल्म उग्रम का रीमेक होने वाली है और सबसे मज़े की बात तो ये है कि उग्रम फिल्म भी प्रशान नील के निर्देशन में बनी फिल्म थी और इस फिल्म से उन्होंने अपना डेब्यू किया था पर इस बात से सलार फिल्म के डारेक्टर प्रशान नील ने साफ मना कर दिया है उनका कहना है कि सलार फिल्म के कहानी एकदम नहीं है और जो सिर्फ उन्होंने प्रभाद के लिए लिखी है तो देखना है जब फिल्म सलार आती है तो क्या उसमें कुछ हिस्से उग्रम के होते हैं या फिर सच में ये फिल्म एकदम अलग और जबरदस होने वाली है तब तके लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको आने वारी फिल्म सलार के लिए कितनी excitement है और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें क्या सलार और केजेएफ चाप्टर टू का clash होगा? केजेफ चाप्टर टू को सलार के साथ compare क्यों किया जा रहा है? साउथ इंडियन फिल्म इंडास्री की इन दिनों बड़ी फिल्मों में छिड़ गई है जंग हाला कि ये एक friendly competition है लेकिन फिर भी ये देखना बहुत interesting होने वाला है कि इन दोनों फिल्मों में से इस खमासान रेस का बादशा कौन सी फिल्म बन दी है सलार और केजेफ टू की तूलना करी जा रही है क्योंकि दोनों में ही काफी similarities है लेकिन इनी similarities को पार ले जाकर कौन सी फिल्म बॉक्स ओफिस में ज्यादा बड़ा धमाका करती है यही होगी इस फिक्चर की achievement सबसे पहले हम similarity की बात करें तो दोनों ही फिल्मों को प्रिशांत नील ने डिरेक्ट किया है वैसे तो प्रिशांत नील साउथ इंडियन फिल्म इंडास्री में काफी समय से ही movies बना रहे है लेकिन KJF चाप्टर 1 के साथ जो बांब उनों ने फोड़ा है वही से प्रिशांत नील को सब इतना ज्यादा पसंद करने लगे है इस वज़े से KJF चाप्टर 2 के लिए भी लोग दिवानों की तरह इंतिजार कर रहे है लेकिन इस रेश में अब एक और फिल्म ने अपना नाम लिखवा दिया है जो है सलार सलार भी प्रिशांत नील द्वारा डिरेक्टर फिल्म है और ये भी एक वज़ा है कि लोग इन दोनों movies को compare कर रहे है दोनों के similarities में भुवन गौड़ा का भी नाम आता है भुवन गौड़ा सलार और केजफ फिल्म सीरीज के सिने माठोगराफर है अब साउफ इंडियन फिल्म इंडास्टी के बेस्ट सिने माठोगराफर में से एक है और इनकी पिक्चुराइजेशन और सिने माठोगराफी के लेवल को छूपाना काफी बड़ी बात है केजेफ चाप्टर वन में इतनी रियालिस्टिक और जबर्दस सिनेमाटोग्राफी के बाद भुवन गाउडा को बहुत तारीफे मिली और सलार में भी भुवन गाउडा ही सिनेमाटोग्राफी करने वाले है बाद सिर्फ यही खतम नहीं होती क्योंकि सिमिलारिटीज की लिस्ट में प्रोड़क्शन हाउस भी शामिल है केजेफ चाप्टर टू और सलार दोनों को ही होमले प्रोड़क्शन कंपनी बारा लॉंच किया जाने वाला है दोनों ही कितने बड़े प्रोड़क्श है यह हम सभी जानते है इसलिए इन दोनों फिल्मों को कंपेर किया जा रहा है दोनों नहसे कौन सी पिक्चर बॉक्स ओफिस के चाट्स को फोड़ती है यह देखना काफी ज्यादा एकसाइटिंग होगा इन दोनों फिल्मों की तूलना करने का एक और बहुत बड़ा कारण ये भी है कि साउथ इंडियान फिल्म इंडास्टी के दो बड़े सितारे इन दोनों फिल्मों के लीड आक्टर है केजे अफ चाप्टर टू में हमें दिखने वाले है यश वही सलार में प्रभा और इन दोनों को ही आक्टिन अवतार में देखना काफी इंडरस्टिंग होने वाला है अब इन दोनों फिल्मों में ये हेल्दी कॉम्पेटिशन वाली रेस में जीत किसकी होगी ये देखना बहुत इंडरस्टिंग होने वाला है तो उसे के साथ वीडियो को करती चुलाई हमारे चानल को करती चुलाई क्या किसी फिल्म के कंसेप्ट को किया जाने वाला है सलार में रिपीट ये नेवर सीन बिफोर लुक में होने के बावजूद भी प्रभास की कारेक्टर को किया गया है रिपीट हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूरिप चानल बॉलिग्राफ स्टूरियोस की एक नई और फ्रेश वीडियो में जहां आपको मिलेगी फिल्मे जगत से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स, टब कांट्रोवर्सीज और हट गॉसिप्स सलार फिर्म को लेकर हिंदी ओर्डिन्स सबसे ज़्याद एकसाइडिक है ऐसा इसलिए रोस्तों चेकी प्रभास की पिछली सूपर एक ब्लागविस्टर फिर्म बाहु बली के बाद से हिंदी ओर्डिन्स के बीच प्रभास का प्रेश काफी ज़्यादा बढ़ गया है कई सारे लोग वेट कर रही हैं कि प्रभास अपनी अगरी फिर्म को लेकर कब बॉक्स ऑफिस पर धमाल करेंगे इंदी भाशी ओर्डिन्स बॉलिवट की रिपीडियर रीमेक फिर्मों से बोर हो चुकी है साथ की जो इस तरह की पार इंडिया फिर्म रिलीज होती है तो एक उरिजिनल कॉंटेंट और एक आक्चल उरिजिनल आक्टिंग फांस को देखने को मलती है जो कि उन्हें काफी एक्साइट करती है शायर दोस्तों यही वज़ा है कि सलार के डिजिटल राइट अभी से ही सौ करोड के पार बिख चुके है स्रद्धकपूर के साथ रिलीजवी प्रभास की फिर्म साहो ने भी बॉलिवड में काफी बड़ा बिजनस किया था हर कोई देखना चाहता है कि इस बार के सरह का प्रभास किर्दार निभाने वाले हैं फिर्म सलार में जहां अभी नेता हिट फूई फिर्म बाहु बली में एक राजकुमार की तौर पर नज़र आये थे मही साहो में उनका लुक पूरी तरीके से एक हैंसन डाशिंग आजटिविट मान का हो गया था इस बार दोस्तों सुनने में आया है कि दोनों ही पोस्टर में प्रभास के दो अलग-अलग लुक की दिखाई जा रही है जहां वो रंग और हलके से बियर्ड लुक में नज़र आ रही है महीं दोस्तों पोस्टर में मिडल-एज मान दिखाई दे रही है जो कि हाथ में बंदू के लिए बैठे है और आसपास अतना ज़ादा दुआ है और इतनी ज़ादा इंटेंसिटी है कि मानों अपने सभी दुश्मनों को अभी उन्होंने दीर कर दिया हो लेकिन जिस तरह से फिल्म की कहानी सामने आ रही है और प्रभास का लुक दिखाया जा रहा है उससे कहीं न कहीं इस बात की अववा मार्कित में काफी ज़्यादा जोर पकड़ रही है कि एक आम किसान की कहानी सलार में दिखाया जाने वाली है दोस्तों कुछ साल पहले रिलीज हुई प्रभास की फिल्म प्रभास का लुक डबल रोल दिखाया गया था जहां वो एक में दोस्तों जहां एक डॉन के किरदार में थे महीं दोस्तों दूसरी तरफ एक आम गाओ के आदमी थे जिसने डॉन बनकर अपने गांग में बेज दिया जाता है खबे निकालने के लिए अब दोस्तों अब वाई उठ रही है कि यही कहानी और इसी तरह का कॉंसेप्टेस बार सलार प्रभास में भी देखा जा सकता है और कई सारी रिपोर्ट की तो दोस्तों ये भी बताती है कि इस फर्म में प्रभास का डबल रोल होने वाला है तो इस बात पर पक्ते मोहर लगने में अब कुछ जावे सवाल खड़े करें तो ऐसा तो नहीं लग रहा कि आखिर में सचा इस क्या है दोस्तों ये तो फर्म की रिलीज होने के बाद ही पर चलेगा तो दोस्तों जिस तरह का किरदार हो जिस भी आंग्री में लूप में प्रभास को दिखाया गया है makers कह रहे हैं कि ये एक never seen before लूप होने वाला है प्रभास का बावजोग इसके उनकी पहली फिल्म में इस तरह से देखा जा चुका है कि उन्हें हम आंगरी यंग मैन का नहीं कह सकते क्योंकि दोस्ता हम नहीं जानते कि फिल्म में आके खुक्नी जादत्स्रल और इंटेंसिटी भरी हुई है लेकर उनका किरदार वापस से रिपीट हो रहा है इस बात की 98% लोग सच मान रही है एक तरह जहां सलार फिल्म से प्रभास के लुक को लेकर फैंस काफ़ जादे एक्साइटिब लग रहे हैं अब वागे सारी कंपोजर्स इस फिर्म के हो रहे हैं और अब दीरे दीरे फिर्म का फ्रेस कम भूटा नजर आ रहा है तो दोस्तों क्या लगता है आपको फिर से प्रभास का लुक और फिर्म का फिर्म से रिपीट किया जाएगा अपने व्यूज हमें कॉमेस में जरूर बताएगा हमारी आज की राइटर हैं कोमल तिर्म घायल शेर की सांसे उसकी तहार से की ज्यादा भयानक होई सालार को लेकर उठ रही अफ़ाओं की आखिर क्या है सच्चाई सालार ने कैसे बढ़ा इशू की हसन की बॉल बुट में मुश्किल इस वा नाकाम्यावी को खले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता नमस्कार सच्च्रियकाल आदाब तहे दिल से स्वागत है आपका वापस से आपके अपने यूट्यूब चानल बॉल ग्राद स्टूडियोस के फ्रेश और न्यू वीडियो में अगले साल अप्रिल में रिलीस हो रही है प्रभास और शूती हसन की फिल्म सालार इस मूवी को डिरेक्ट कर रहे है दी एक्स्ट्रा ओर्डिनरी मूवी के जी एफ के डिरेक्टर प्रशाद नील फिल्में एक और बेहदी उंदा कलाकार है तो दूसरी और एक बेमिसाल डिरेक्टर प्रशाद और प्रभास पहली बार एक साथ काम करते आएंगे नसर एक्स लेबल एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है रिपोर्ट की माने तो इस फिल्म में प्रभास डबल रोल में नजर आएंगे जहां मुवी में एक और प्रभास की कमाल की आक्टिंग लोगों से नहीं संबल दी ऐसे में डबल रोल वो भी इंटेंस डाक थ्रिलर एक्शन स आगा मूवी आएगी तो क्या ही आलम होगा इस बात को तो कहते हुए ही रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं प्रभास का ऐसा अफतार राथ से पहले किसी भी मूवी में नहीं देखा गया है बीच में इस मूवी को लेकर कुछ अफवाएं उठी थी कि इस मूवी में विलन के र अफवाएं निभा सकते हैं इस मूवी से जुड़ी एक अफवा ये भी थी कि ये प्रशान नील की ही एक मूवी कूगरम का रीमेक है मगर डिरेक्टर ने इन अफवाओं को खारिच करते हुए स्टेट्मेंट दिया कि ये मूवी पूरी तरीके से औरिजिनल कंसेप्ट पर कुछ लोग एक बात से काफी खषा है होंबले फिल्म कंणरा बेस्ट फिल्म प्रडक्शन इंडुस्री है अपने कंणर आक्टर के साथ काम करने की बजाए और कंणर फिल्मिंडुन को प्रमोट करने के बजाए वह इक आउटसाइडर यानिकि तेलगू सूपरस्टर आसे थोड़ी सी नजर हटा आए तो फिल्म की लीडिन अक्ट्रिस के तोर पर शूती हसन को कास्ट किया गया है। इंटर्वियू के दोरान शूती हसन से उनका सालार फिल्म में किस तरह का experience रहा और प्रभास के साथ उनका कैसा ताल मेल रहा ये सवाल पूछा गया था। प्रभास की सभी फिल्मों की actresses उनकी हमेशा जम कर ही तारीफ करती है। लेकिन काफी serious अंदाज में शूती हसन ने ये statement दी कि प्रभास दिल के बहुत अच्छे इंसान है। कई सारे actors drama करते हैं कि वो down to earth और genuine हैं लेकिन असल जिंदगी में उनका असली चेहरा कुछ और ही होता है। लेकिन प्रभास सच में दिल से काफी जादा अच्छे हैं और अभी तक जिन-जिन फिल्मों में उन्होंने काम किया है। उसमें से प्रभास उनके लिए best actor साबित हुए हैं। South industry के regional star की इतनी तारीफ करते हुए शूती हसन ने Bollywood के कुछ popular stars का दिल तोड़ दिया। जिसके बाद से खबरे आ रही है कि शूती हसन की upcoming projects और endorsements भी cancel हुए हैं। हाला कि किसी भी तरह से शूती ने अपनी statement वापस ना तो ली ना ही किसी तरह का modification उन्होंने अपनी statement को लेकर justify किया है। अब आगे देखना दिल्चस्प रहेगा कि सालार फिल्म से शूती हसन की popularity बढ़ती है या फिर उन्हें statement की जिम्मदारी उठानी पड़ती है। बात फिल्म की करें तो अभी तो सिफ अनुमान लगाया जा सकता है और जितने जादा अनुमान लगाये जाएंगे फिल्म के लिए curiosity उतनी जादा बढ़ेगी। अगले साल आप्रिल तक ये सबर हम सभी को बनाए रखना होगा। देखते हैं कि आखे रिनुसेंट फ्रिबास का एक्स्ट्रीम वॉयलिंट लुक दर्शकों को कितना पसंद आता है। में जादा वॉयलिंट आता है। झाल झाल क्या है शूती हसन का सलार में किरदार कितना चार्ज कर रही है शूती हसन सलार फिल्म के लिए कौन से डांस नंबर पर परफॉर्म करती नजर आ रही है शूती हसन हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चानल बॉलिग्राद स्टूडियोस के फ्रेश न्यू वीडियो में जहां आपको मिलेंगी फिल्मी रगत से डूडी सभी लेटिस्ट अपडेट्स, टॉक कॉंट्रूवर्सीज और हाट गॉसिप्स प्रभाज की मोस्ट अंटिसिपेटर मूवी सलार को जल ही अगले स्टाल रिलीस कर दिया जाएगा सलार को डिरेक्ट कर रहे है केजेफ के सूपर हिट डिरेक्टर प्रशांत मीग फिल्म को लेकर फैंस की बीच में काफी ज्यादा बेसबरी है इसलिए हर कोई फिल्म को लेकर हर दिन नई नई फैंट यरी सोशल मीडिया पर डालता रहता है इस फिल्म को लेकर कई सारे अफ़ाई भी हर दिन सुनने को मिलती है इससे पता चलता है कि फिल्म को लेकर लोग कितने ज्यादा क्यूरियस है मूवी में भी कई सारे बदलाव हो रहे है जिस वज़े से हर दिन एक नई कहानी सुनने को मिलती है सलार एक पान इंडिया फिल्म है इस फिल्म को पाच अलग-अलग भाशाओं में रिलीस किया जाएगा इस फिल्म में शूती हसन एक लीडिंग आक्टिस के रोल में नज़राएंगी आज के हमारे खास वीडियो में हम सलार फिल्म से अपने करियर को एक लेवल अप पर ले जाने वाले है एक तरफ जहां सलार फिल्म के पोस्टर में स्टूपर स्टार प्रभास को देख कर ओडियन्स फिल्म को लेकर एक्साइटेड हो रही है वही शूती हसन का रोल भी काफी इंटेंस और बोल्ड नज़राने वाला है ओमली प्रडक्शन्स ने शूती हसन को उनका बर्दे विश करते हुए एक पोस्टर रिलीज किया था और जिसमें उन्होंने शूती हसन का सलार फिल्म में होने का कन्फरमेशन दिया था बोल लिवुड में भी अपना कमाल देखा चूकी शूती हसन सलार फिल्म में किस करदार में नज़राने वाली है ये फैंस काफी ज्यादा टाइम से जाना चाहते है तो दोस्तो चलिये आपको बताते है कि शूती हसन का करदार फिल्म में किस तरह का नज़राएगा सलार फिल्म में शूती हसन एक जूर्णालिस का किरदार निभाने वाली है एक तरफ प्रभास का किरदार अंडर वर्ल्ड से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है वही शूती हसन जूर्णालिस के किरदार में नज़राने वाली है तो automatically दोनों का connection किस तरह से बैठेगा ये साफ निज़राय रहा है। एक love story के तौर पर दोनों को उस साथ में देखा जाएगा, जहाश्रूती हसन investigative journalist के तौर पर सलार याने की प्रभास का परदा फाश करने के लिए अपनी identity छुपाएगी। और आखिर में दोनों एक दूसरे के प्यार में पढ़ जाएगे। फिल्म एंड तक बहुत intense action से भरी हुई निज़राने वाली है। जुसमें शुरूती हसन भी high voltage action करती हुई देखी जाएगी। जब फिल्म इतनी बड़ी है और इतना बड़ा superstar हो वही high paycheck होना तो बनता है। सलार की heroine याने की शुरूती हसन भी इस फिल्म के लिए काफी बड़ा amount charge कर रही है। शुरूती हसन की life में सलार एक career changing और life changing movie होने वाली है। फिल्म के लिए शुरूती हसन ने एक करोड रूपिय चार्ज किये है। आज से पहले अपनी किसी भी फिल्म के लिए उन्होंने इतना बड़ा amount charge नहीं किया है। तो जहां के high often stunts दिखाई देने वाले हैं वही फिल्म में शुरूती हसन सूपर डांस करती हुई भी निज़राएंगी। देखते हैं कि ये सब शुरूती हसन की life में क्या ऐसा change लाता है। कौन पहले मारता हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उस शेर से वो नफरत करते हैं। उसका कुछ नहीं बिगाड सकते ना। इसलिए द्राव रहा के भाशन छाड़ते हैं। कैसी बना सलार से प्रभास का कनेक्शन। क्या रौकी भाई और बाहुबले की बीच अटकी हुई थी ये फिल्म। क्या है प्रशायंत नील की future planning। हेलो और वेल्कम तो यूट्यूब चानल गॉयल राग स्टूडियोज। जहां आपको मिलेंगी फुल्मी जगत से जुड़ी सभी लेटिस अपडेट्स, टॉप कॉंट्रिवर्सी और हॉट गॉसिप वह भी मेरे आनी शूती के साथ। बॉक्स ओफिस के बाहुबली प्रभास बॉलिवड में अपनी पहचान बनाते जा रही है। बाहुबली के बाद से हिंदी सिनिमा में भी प्रभास एक जाने-माने कलाकार बन चुके हैं। प्रभास बने की पूरी तैयारी में है। बाहुबली के बाद गॉलिवड अक्टिस शद्धा कपूर के साथ प्रभास की ब्लॉगबस्टर फिल्म साहों ने पूरी इंडस्टी और हिंदी ओडियन्स का ध्यान अपमी तरफ सीचा था। सूपर दांस मूब्स, आक्शन सीन्स और प्रभास का आटिट्यूद सभी को काफी पसंद दिया था। हर बार फिल्मों में प्रभास का एक नया अफ्तार सामने आता है। हर फिल्म में अपने किरदार में प्रभास इस तरह से घुश जाते हैं। तो पता ही नहीं चलता कि प्रभास आटिंग कर रहे है। लगता है जैसे कि यह प्रभास की परस्नालेजी है। इसलिए डिडेक्टर्स को भी प्रभास के साथ काम करने में और नए-णए कैरेक्टर के साथ एक्सपरिमेंट करने में काफी मज़ा आता है। ऐसा ही एक बड़ा एक एक्सपरिमेंट किया है केशिव देक्टर प्रशांत नीले प्रशांत नील की नेक्स फिल्म सालार में प्रभास को एक नेवर सीन बिफॉर लुक में दिखाया जाने वाला है फिल्म के पोस्टर जब रिलीज किये गए थे उसी के नीचे टाग लाइन थी इस लाइन रही अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म में कितना ज्यादा अग्रेशन इस बार दिखाया जाने वाला है प्रभास ने पहले भी फिल्मों में बोर्ट इंटेंस लुक अपनाया है मगर इस बार पूरी फुल्म ही अग्रेशन और इंटेंसिटी के डिगर गूमने वाली है एक पुसर में प्रभास ब्लाक संग्लासस में यंग रेबल स्टार की लुक में वॉक करते वे दिखाया गया है तो वहीं दूसरे में मुचों के साथ प्रभास का मिडल एज लुक दिखाया गया है जहां वो हाथ में राइफल ये संदाज में बैटे हैं जैसे कि he is the king of the world प्रभास काफी शान दिखाएगा है बावजूद इसके प्रभास के करेक्टर की इंटेंसिटी उनके एक्स्प्रेशन स्पोस्टर के लुक में दिखाई दी रही है जिस भी फिल्म में प्रभास होते हैं वो फिल्म ऐसे ही नजर आती है जैसे कि सिर्फ प्रभास के लिए बनी हो लिकिन सलार फिल्म से प्रभास का रिष्टा ऐसे ही इतनी आसानी से नहीं जुडा जिहां दोस्तों जब ही कोई संद बनाए जाती है यह फिल्म का खयाल भी आता है तब ही से डिरेक्टर के मन में कोई न कोई आक्टर फिक्स हो जाता है तो कि उनके इसाब से उनकी फिल्म के लिए पॉफेक्ट है लेकिन यश को फिल्म की कहाई में कुछ दम नगर नहीं आया इसलिए यश ने खुद इस फिल्म के लिए प्रभास का नाम दिरेक्टर को सज्जेस्ट किया बाद में खबर आई थी प्रशांत नील यश के बाद अगर किसी आकर को साथ ये फिल्म बनाना पसंदे हैं तो उनकी प्रभास ही थे जब प्रभास को फिल्म की कहानी सुनाई गई तो उन्होंने तुरंट हा कह दिया प्रभास को फिन की स्टोरी और खुद का कारेक्टर काफी पसंद आया था उन्हों में इस तरह का अग्रेसिव कारेक्टर पहले कभी नहीं निभाया है और रियल लाइफ में भी प्रभास बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं है काफी लंबा समय लगा दोनों में से एक को फिल्म के लिए सूज करने में पहले लंबा टाइम यश के साथ और बाद में प्रभास के साथ हाला कि खबरे आई थी की प्रशांत मील का इरादा था कि दोनों स्टार्स को इस फिल्म में लाया जाता के जिस वज़े से दोनों के बीच फिल्म काफी लंबे समय तक अटकी रही लेकिन फिल्म के लिए यश को अपना लुक रॉकी भाई से बदलना पड़ता जो कि वो बिल्कुल नहीं करना चाते थे वो भी जब तक केजियों का सेकेंड पार रिलीज नहीं हो जाता तब तक रॉकी भाई को लोग न भूले इस वज़े से यश अपने लुक के साथ क्यों छेचान नहीं कर रहे है इसके फिल्म को फाइनली प्रभास के साथ शूट किया गया अब काफी लंबी प्लानिंग है प्रशांत नील की कि जब दो ही सूपरस्टार की पाइपलाइन सभी सूपर मेगा बजट फिल्म रिलीज हो जाएंगी उसके बाद दोनों को साथ मिलाकर एक और हाई बजट पार इंग या फिल्म बनाए जाएगी और ये नैस फिल्म सलार का सीकूल भी हो सकती है क्या सलार और केजेफ चैप्टर टू का क्लाश होगा केजेफ चैप्टर टू को सलार के साथ कंपेर क्यों किया जा रहा है साउथ इंडियन फिल्म इंडास्टी की इन दिनों बड़ी फिल्मों में छिड़ गई है जंग हाला कि ये एक friendly competition है लेकिन फिर भी ये देखना बहुत interesting होने वाला है कि इन दोनों फिल्मों में से इस खमासान race का बादशा कौन से फिल्म बनती है Salon और KJF2 की तूलना करी जा रही है क्योंकि दोनों में ही काफी similarities है लेकिन इनी similarities को पार ले जाकर कौन से फिल्म box office में ज्यादा बड़ा धमाका करती है यही होगी इस picture की achievement सबसे पहले हम similarity की बात करे तो दोनों ही फिल्मों को प्रिशांत नील ने डिरेक्ट किया है वैसे तो प्रिशांत नील South Indian Film Industry में काफी समय से ही movies बना रहे है लेकिन KJF chapter 1 के साथ जो बाम उनों ने फोड़ा है वही से प्रिशांत नील को सब इतना ज्यादा पसंद करने लगे है इस वज़े से KJF chapter 2 के लिए भी लोग दिवानों की तरह इंतिजार कर रहे है लेकिन इस रेश में अब एक और फिल्म ने अपना नाम लिखवा दिया है जो है सलार सलार भी प्रिशांत नील द्वारा डिरेक्टिड फिल्म है और ये भी एक वज़ा है कि लोग इन दोनों movies को compare कर रहे है दोनों के similarities में भुवन गौड़ा का भी नाम आता है भुवन गौड़ा सलार और केजफ फिल्म सीरीज के सिनेमाटोग्राफर है इस साउथ इंडियन फिल्म इंडास्कि के बेस्ट सिनेमाटोग्राफर्स में से एक है और इनकी पिक्चुराइजेशन और सिनेमेटोग्राफी के लेवल को छूपाना काफी बड़ी बात है KJF चाप्टर वन में इतनी रियालिस्टिक और जबरदस सिनेमेटोग्राफी के बाद बुवन गावडा को बहुत तारीफे मिली और सलार में भी बुवन गावडा ही सिनेमेटोग्राफी करने वाले है बाद सिर्फ यही खतम नहीं होती क्योंकि सिमिलारिटीज की लिस्ट में प्रोड़क्शन हाउस भी शामिल है KJF Chapter 2 और सलार दोनों को ही होमले प्रोड़क्शन कंपनी द्वारा लाँच किया जाने वाला है दोनों ही कितने बड़े प्रोजेक्स हैं यह हम सब ही जानते हैं इसलिए इन दोनों फिल्मों को कंपेर किया जा रहा है दोनों में से कौनसी पिक्चर बॉक्स ओफिस के चार्ट्स को फोड़ती है यह देखना काफी ज्यादा एक्साइटिंग होगा इन दोनों फिल्मों की तूला करने का एक और बहुत बड़ा कारण ये भी है कि साउथ इंडियान फिल्म इंडास्टी के दो बड़े सितारे इन दोनों फिल्मों के लीड आक्टर है KGF चाप्टर टू में हमें दिखने वाले है यश वही सलार में प्रभा और इन दोनों को ही आक्शन अवतार में देखना काफी इंटरस्टिंग होने वाला है अब इन दोनों फिल्मों में ये healthy competition वाली race में जीत किसी होगी ये देखना बहुत interesting होने वाला है तो उसके साथ वीडियो को करती चो लाई हमारे चानल को करती चो सब्सक्राइबर प्रभास के किरदारों के साथ क्या उनके असल स्वभाव का कोई मेल है प्रभास रियल लाईफ में कैसे है इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लाश्टर बने रहे हमारे साथ इंडियन सिनेमा के डार्लिंग प्रभास की फिल्मों के बारे में तो हम काफी चरचा कर चुके हैं उन्होंने आज तक क्या क्या फिल्मे की है कौन कौन सी फिल्मों में अपने धमाकिदार आक्शन की बदौलत लोगों का दिल जीता है इन सब बातों पर हम अकसरी आप तक जानकारी पहुंचाते रहते हैं यहां तक कि उनकी अगली प्रोजेक्ट क्या क्या होने वाली है यह इन्फिर्मेशन में हम आप तक देते रहते हैं लेकिन जो बात आप लोग नहीं जानते हैं वो है प्रभास का असल स्वभाव आकर कैसा है वो रियल लाइफ में किस तरीक के इंसान है आज हम इस वीडियो में इसी पर कुछ खास चर्चा करने वाले हैं तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूले प्रभास ने अपने आक्टिंग करियर की शुरवा तेलगू आक्शिन ड्रामा फिल्म ईश्वर के साथ की थी के बाद प्रभास को अच्छा खासा रस्पॉंस मिला था इसके बाद हमारे प्रभास ने कई फिल्मों में काम भी किया और ओडियन्स का दिर चीथे गए इन तमाम फिल्मों में एक चीज़ काफी कॉमन रही और वो है प्रभास का आक्शिन जब से प्रभास ने इंडियन सिलेमा में कदम रखा है तब से उनके प्रभास ने अभी तक सिर्फ एक रमांटिक फिल्म की है और वो है डारलिंग जो की 2010 में रिलेज हुई थी और इस फिल्म में प्रभास के साथ काजन अगरवार नदर आई थी प्रभास के फिल्मों की हिस्ट्री देखे तो उन्होंने जादतर आक्शिन फिल्मों में काम कि और इसी वज़े से उन्हें तेल्गू इंडस्ट्री में एक आक्शन हीरो के तौर पर ही देखा जाता है प्रभास की फिल्मों से अगर उनकी पहचान की जाए तो दोस्तों एक गॉयलिंट किस्म के इंसान के रूप में नजराते हैं लेकिन असल जिंदगी में प्रभास ब काम किया है उनका कहना है कि प्रभास जादा बात नहीं करते हैं वो सिर्फ अपने काम से मतलब रखते हैं सेट पर आते हैं काम करते हैं और वापस अपने घर को चली जाते हैं तो दोस्तों कंक्लूशन तो कुछ यही निकला कि प्रभास रियल लाइफ में एक शांत व्यभा प्रभास के बारे में कुछ खास चरचा हम उमीद करेंगी कि प्रभास की हर फिल्म को लोग उतना ही प्यार दे जैसा प्यार उनको कैसे हुआ टीम का मेजर एक्सिडेंट किस खास लोकेशन पर हो रही है फिल्म की शूटिंग किसने संभाली है फिल्म के वीजुल्स की जिम्मेदारी हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रेड स्टूडियोज में इन दिनों फिल्म सलार के बारे में दर्शकों के रियक्शन आना शुरू ह हो चुके हैं चब से पोस्टर और ट्रेलर आ चुका है और लोग अपनी राय बता रहे हैं सबसे काफी ज़्यादा पसंद आया है प्रभास का ये अंदाज तो चलिए आज उस पर ही कुछ खास बाते करते हैं वैसे देखा जाये तो सलार का किरदार प्रभास के लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि उनकी नजर में ये किरदार निभाना काफी मुश्किल है प्रभास इस फिल्म में गैंस्टर के लीडर का किरदार निभा रहे हैं और आगे जाकर उनकी काफी दुश्मनों से भी लड़ाई होने वाली है पूरे फिल्म में उन्होंन फुल कॉन्विडेंस के साथ खुद के किरदार को पेश किया है। उनके साथ सस्पेंस बढ़ाने आ रही है एक्ट्रेस शुरूती हसन और साथ ही एक्टर जगपती बाबू जिनका इस दुश्मनीक से एक खास कनेक्शन है। वीडियो भी वाइरल हो रहा है जिसमें प्रभास लोकेशन की और जा रहे हैं और उनके साथ उनकी सुरक्षा के लिए दो तीन गाडिया भी पीछे आ रही है। दरसल उसी जगए पर शुटिंग करते वक्ट एक टीम मेंबर के एक्सिडेंट होने की खबरे आ रही थी। हाइ सीन करते हुए भी काफी बड़ा नुकसान हो सकता है। इसी भी फिल्म के लिए कैमरा उसका आएना होता है। ट्रेलर हो या पूरी फिल्म कैमरे में कैप्चर की गई हर चीज पर शांदार दिखाए देती है। और इसलिए हर फिल्म के सिनेमेटोग्राफर काफी एहम भूम और ट्रेलर ने तो साबित कर ही दिया कि पूरी फिल्म कितने जबरदस्त होने वाली है। फिल्म पर चर्चा करने के साथ साथ अब दर्शक हर चीज को नोटिस कर रहे हैं। बच्चे तो प्रभास का स्टाइल कोपी करके वीडियो वाइरल कर रहे हैं। सोचिए फिल्म का गाना रिवील होगा तब सोचल मीडिया पर कितने ट्रेंड्स देखने को मिलेंगे तब तो बड़ा हंगामा होने वाला है। अब बारी आती है रिलीज डेट को जानने की तो फिल्म इस साल 14 अप्रेल को रिलीज होने वाली है। इसलिए तयार हो जाईए सूपर पैक से उसकी ताहर से की ज्यादा भ्यानक होगी है। आपका रिबल स्टार अपनी फिल्म सालार को लेकर जल्दी आपके सामने आने वाला है। फिल्म का ट्रेलर और पोस्टर जोरों सी वाइरल हो रहा है। लोग इससे बार बार देख रही हैं सिर्फ प्रभास का डाशिंग लुक देखने के लिए। वैसे तो उनकी फैन फॉ ज्यादा मेहनत भी करनी पड़ी उनका किरदार थोड़ा अलग है क्योंकि ये सस्पेंस के साथ साथ आक्शन का भी तड़काल लगाने वाला है। अब उसी के लिए अपने लोगों पर किरदार पर काफी ज्यादा काम किया है। फिल्म में वो किसी तुर्वाने बदले को प इतना ज्यादा प्यार मिल रहा है जिससे साफ साफ पता चलता है कि फिल्म ब्लॉग बस्टर होने वाली है। पर आपको एक बात बताएं। ये करनल तेल्गो फिल्म है और जब इसका पोस्टर डूइल किया गया था तब करनल ओडियंस में काफी नाराज़गी जताई गए राज मॉली जैसे अपने तेल्गो इंडस्टरी से जुड़े हुए हैं उसी तरह मेकर्स और डारेक्टर्स को भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए था। सवाल ये उठता है कि क्या ओडियंस किसे देखना चाहिए। उसके हिसाब से करनल इंडस्टरी का नाम सबसे उचा क करने वाल सुपरस्टार यश को ये मौका मिलना चाहिए। क्योंकि उन्होंने इंडस्ट्री कॉलब पहचान दी है। लोग उनको लेकर काफी ज्यादे एमोशनल है। ये तूप दिखी रहा है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो तरभास से तम प्यार करते हैं। वहीं उनके दिल से करीब है और अब माहौल फोड़ा चेंज होती नजरा रहा है और सब काफी अच्छा रिस्पॉंस भी दे रही है। अब अगर राज मौली के नाम आ चुका है तो उन पर भी कुछ बाते रह लेते हैं। इस फिल्म के डारेक्टर प्रशान्त नील भी किसी से कम नहीं सालार और केजीम चाप्टर टू कोई एक साथ एक दिन रिलीस करने का बड़ा फैसलाउन होनी किया है। जो कि एक काफी दंदार आक्षिन हो सकता है। केजीम भी बहु बले के टककर किये फिल्म थी। इतनी तगडी फिल्में और जिसमें अभी प्रभास दी शामिल हुए ह तो क्या हो राजमॉली को कॉंप्टेशन दीनी की तैयारी कर रहे हैं। वेल ये तो प्रशांद ही बदा सकते हैं। तब तब के लिए हमें 14 अपरिल का इंतजार करना पड़ेगा। जब तक फिल्म थीटर में रिलीस नहीं होती। अब आपको क्या लगता है कि प्रशांद प्रशांद मॉली से हैं। खायक शेर की सासरी की तखाड से ज्यादा प्याना थे हैं। इसा नाकाम्यावी को कहले लगाना नहीं जानता, वो कभी तरक्की नहीं पाता। को रहे साइचेंद और क्या होगा इंका फिल्म में किर्दार। क्यों है फिल्म के स्टार कास्ट अन्यूजल चॉइस फिल्म के लिए। के लिए। के बाद आप जो सबसे बड़े प्रोजेक्ट पर प्रशांद मील काम कर रही हैं वो है फिल्म सालाथ। जिसमें प्रभास इस बार एक ग्रेशेड क्यारेक्टर करते नज़र आएंगे। ऐसे में इस फिल्म में दमदार कलाकार काम करते नज़र आएंगे जैसे बाहुबली प्रभास, जर्गबती बावु, शुति असेन और साइचंद। लेकिन आनोखी बात ही है कि डारेक्टर इस बार सभी को ए उद्धा कॉमेडी रोल्स और आक्शिन ड्रामाजर की फिल्मों में देख चुके हैं। लेकिन ग्रे क्यारेक्टर में उनको बड़े पर उतारने का काम प्रशांत नीली किया है। और ऐसे में जहां हीरो के क्यारेक्टर में डारेक्टर ने एक्सपरिमेंट किया है ठीक हु नहीं जो अपने आप में काफी चालेंजिंग काम होने वाला है। ऐसे में कई लोगों को फिल्म की एस सुर्प्राइजिंग स्टार क्रास्ट काफी इंट्रेस्टिंग लग रही है तो कई लोगों को ये बड़ा अदूस्त लग रहा है क्योंकि नो डाउट साइचन एक भै स्टार बन जाएगे। तो देखते हैं जो 14 अप्रेंट 2022 को ये फिल्म बड़े पर्दे पर्देंगे। अब इस फिल्म में कौन-कौन है। अकसर लोग बॉलिवुड सिनमा ज्यादा प्रिफर करते हैं पर पिछले कुछ सालों ने रीजिनल सिनमा ने जो धमाके मचवाएं हैं वो अलग ही लेवल के हैं। ऐसा तो आज तक कोई बॉलिवुड मूवी कभी नहीं कर पाई जैसा ब पॉलिवुड पर भारी पढ़ सकती है। क्या आप कीजिये पर बाहुगली जैसे फिल्मों का जादू तो बारा से दीखना पसंद करेंगे। साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के शारोखान यानी प्रभास ली चोल में दिखेंगे। प्रभास में एक्ससराज मॉली द्वारा डायरेक्ट की गई फिल्म बाहुबली से लोगों का दिल जीता है। अब इस फिल्म को पूरे इंडिया में तमिल और तेलगो के साथ आठ भाशाओं में डब किया गया है। जैसे कि मल्यालम, हिंडी, जापनीज, चाइनीज, फ्रेंच, जर्मन, टाइवानीज और स्पैनिश में रिलीस किया गया था। हिंडी में डबिंग शरत कील कर द्वारा की गई थी तो ऐसे ही सालार को भी डब किया जाएगा। अगर हां तो किन-किन भाशाओं में डबिंग होगी। जी हां बता दी ये फिल्म पाच भाशाओं में शौट की गई थी जो की है कन्यडा, तेलगो, तमिल, हिंडी और मल्य की है, अब इस फिल्म का म्यूजिक कंपोजर रावी बस्रूर ने किया है और जिन्होंने KGF का भी म्यूजिक कंपोज किया था, सिनमाटोग्राफिक को भुवन गोडा हांडल कर रही है और इस फिल्म को वेजय किरन गांदूर प्रद्यूस कर रही है, एक फ़न पाक्ट य माकिदा है, इसमें माना जा रहा है कि प्रभास इसमें सालार बनेंगे जो एक सेवियर और फाइटर का रोल प्ले करते नजर आएंगे, जहां तक और लोगों की बात की जाए इस मूवी में शृती हसन है जो कि इस मूवी की लीडिंग लीडी आध्या के रूप में नजर आ इसमें माना जाता है कि उनका प्रभास के साथ पहला को लाग होगा और उस फिल्म की शूटिंग जानुवरी 2021 से स्टार्ट हो गई थी जिसके इंफोमेशन को बाहुबली ने अपने इंस्टा पेज पर शेर करकर देए